हाँ जी बच्चे लोग, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग the rise of nationalism in Europe की बात करने वाले हैं, जो आपका क्लास टेंथ से लिया गया है। पहला चैप्टर है हिस्ट्री का, sst का फर्स्ट चैप्टर है the rise of nationalism in Europe. तो मुझे पूरा विश्वास है कि ये जो मैं नोट्स बनाकर आपके लिए लेकर आया हूँ, इसमें आपका बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ईजिली आप इसको अच्छे से समझ सकते हो, अच्छे से कर सकते हो। बाकी मैं नोट्स को भी शेयर कर दूंगा। उससे पहले मैं बता देना चाहूँगा, मेरा नाम महेश तिवारी है और Skoolmate eLearning में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा डेली लाइव क्लास होता है ठीक शाम आठ बजे क्लास टेंथ के लिए। तो जल्दी से जो भी बच्चे क्लास अटेंड करना चाहते हैं जल्दी से लाइव आ जाइए। आठ बज चुके हैं और हम लोग का क्लास अब स्टार्ट होने वाला है। बच्चे लोग जहाँ भी जिसमें भी डाउट हो ज़रूर पूछा कीजिएगा। The rise of nationalism in Europe है ना। Priyanshu good evening, Yogesh M P good evening. जल्दी से बाकी लोग भी लाइव आ जाइए। The rise of nationalism in Europe. देखो ये जो चैप्टर है ना हिस्ट्री का पहला चैप्टर, अगर आप समझ गए तो बहुत आसान है, अगर नहीं समझे ना तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है सबसे ज़्यादा। तो इसीलिए शुरुआत से ही हर एक टॉपिक को, हर एक चीज़ को समझना ज़रूरी है। प्रशांत सिंह गुड इवनिंग। हर एक चीज़ को, हर एक टॉपिक को समझना ज़रूरी है। गौरव सिंह हेलो। तो ये समझना ज़रूरी है, इसलिए शुरुआत से आप इसके साथ हर एक टॉपिक को अच्छे से समझते चलिएगा। हर एक वर्ड का कुछ ना कुछ पर्टिकुलर मीनिंग होता है, उसका मीनिंग आपको बताना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, तभी जाकर आप इस पूरे चैप्टर को समझ सकते हो। और एक बार अगर आप समझ गए तो उसके बाद आपको दिक्कत नहीं होगी इस चैप्टर में। तो मैं जो भी यहाँ पर दूंगा वो नोट्स के रूप में आपको है जो मैं व्हाट्सएप पे शेयर कर दूंगा, आप वहाँ से इसको कॉपी कर सकते हो। और सिर्फ और सिर्फ इसमें वही चीज़ को मैं मेंशन किया हूँ जो इम्पोर्टेंट है, और जो आपका अनीस बेनेडिक्ट गुड इवनिंग, और जो आपका पॉइंट में दिया हुआ, बिल्कुल पॉइंट में आपको ईच एंड एवरीथिंग मिलने वाला है। तो सबसे पहला चीज़ शुरुआत करते हैं। देखो हम लोग का दिमाग में एक पहला चीज़ क्या आता है ना कि europe बहुत डेवलप्ड कंट्री, europe बहुत डेवलप्ड कंटिनेंट है। हम लोग के दिमाग में पहला चीज़ यही आता है कि बहुत डेवलप्ड है, वहाँ के लोग बहुत सभ्य हैं, वहाँ के लोग बहुत पढ़े लिखे हैं। पर इसका मतलब ये नहीं कि उनका जो है लाइफ बहुत कंफर्टेबल रहा है। इनफैक्ट आप कहोगे जो स्थिति हिंदुस्तान का था आज से दो सौ साल पहले, नोट्स बहुत अच्छा था गौरव कुमार सिंह, नोट्स बहुत अच्छे से लिख रहे हो, खुद से लिख रहे हो या फिर कहीं से कॉपी कर रहे हो बच्चा। तो ये जो भी है आपका यूरोप में, वो आपका बहुत आ, माने खराब स्थिति था। अगर इंडिया से भी हम लोग कंपैरिजन करते हैं तो हमारे यहाँ जो स्थिति थी वो तो अलग बात है, हम लोग पढ़े लिखे नहीं थे, वो अलग कारण है। पर यूरोप में अगर ये स्थिति थी जहाँ पर कहते हैं कि सारे लोग पढ़े लिखे हैं, डेवलप्ड कंटिनेंट है, उसके बावजूद भी वहाँ की स्थिति देखकर आपको लगेगा कि बहुत गजब का स्थिति हो चुका है। तो RISE OF NATIONALISM, सबसे पहला वर्ड यहाँ पर आता है बच्चा नेशनलिज्म। सबसे पहला चीज, सबसे पहला चीज आता है नेशनलिज्म। आपको इसका मतलब समझना चाहिए कि नेशनलिज्म है क्या, what is nationalism. बहुत अच्छा। तो नेशनलिज्म का मतलब होता है, नेशन का मतलब होता है बच्चा, नेशन का मतलब होता है देश, और नेशनलिज्म का मतलब होता है देश के प्रति आपका विचार, है ना, देश के प्रति लगाव। तो नॉर्मली क्या होता है ना कि आज हम लोग कहते हैं ना we are Indians, proud के साथ करते हैं, जो कहते हैं we are Americans, proud के साथ कहते हैं। That is the only feeling of the nationalism. वो हमारा नेशनलिज्म है जो हम लोग को कहता है कि we are Indians, है ना, और जितने भी भारतीय हैं सब भाई भाई है। ये हमारा क्या बताता है, नेशनलिज्म को दिखाता है। तो ये यूरोप की अगर बात करोगे तो आज से करीब तीन सौ साल पहले, बिल्कुल राष्ट्रवाद, बिल्कुल सही बोले हो, राष्ट्रवाद मतलब जिस शब्द के नाम से, जिस वर्ड के नाम से आपके अंदर एक फीलिंग आ जाता है, आप उसी को कहते हो राष्ट्रवाद। जिसके लिए आप जीने मरने के लिए खड़े हो जाते हैं उसी को कहते हैं राष्ट्रवाद। मैं अगर आपसे कहूं कि एक आदमी को आप ऑफर करो, एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूं, अगर किसी आदमी को ऑफर करो कि मैं आपको वन लाख रुपीस दूंगा एक दिन में, बस इसके लिए आपको अपनी जान देनी पड़ेगी, लड़ना पड़ेगा गोली बंदूक से, वो हंड्रेड परसेंट मना कर देगा। पर यही नेशनलिज्म है, यही नेशनलिज्म है जो बॉर्डर पर बारह लाख सिपाहियों को क्या कर रहा है, लड़ने के लिए खड़ा कर रखा है ना। ये नेशनलिज्म की ताकत है, that is feelings. हमारे अंदर का वो फीलिंग होता है जो इस तरह का क्या करता है, हमारे अंदर वो एनर्जी देता है कि हम देश के लिए जीने मरने के लिए तैयार रहते हैं। तो इसका शुरुआत कैसे होता है यूरोप में, ये शुरुआत से समझते चलिएगा, कड़ी बाइज कड़ी, हर एक चीज़ को मैं जोड़ता हुआ आगे चलूंगा, ठीक है ना। तो आप इससे पहले पढ़े होंगे फ्रेंच रिवॉल्यूशन, है ना। तो फ्रेंच रिवॉल्यूशन कोई एक दिन की बात तो नहीं थी, ऐसा तो नहीं था कि रात में एकदम से वो लोग सोचा कि कल मेरे को रिवॉल्यूशन करना है और एकदम से दूसरे दिन रिवॉल्यूशन कर दिया। ये धीरे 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 अंदर का फीलिंग था जो धीरे धीरे सामने आया। उसके पीछे बहुत सारा कारण था। आप नाइन्थ क्लास में फ्रेंच रिवॉल्यूशन पढ़े होंगे, है ना। तो यहाँ पर क्लियर सी बात है कि europe में फ्रेंच रिवॉल्यूशन के बाद या उस समय के अराउंड में लोगों के अंदर एक चेंजेज आना शुरू हो चुका था। वो चेंजेज मेंटल भी था और पॉलिटिकल भी था। लोगों के अंदर चेंजेज आना शुरू हो गया, वो चेंजेज मेंटल भी था और पॉलिटिकल भी था। लोगों का फीलिंग्स जो था ना वो चेंज हो रहा था। लोग कुछ अलग करना चाहते थे, कुछ अलग सोचना चाहते थे और उनके मन में एक नेशनलिज्म का भावना आना चाहता था, है ना। तो इसके लिए उन्होंने सोचा क्या कि अगर एक आदमी के पास voter I D card, Aadhaar card या कुछ भी इंडिया का कुछ भी ऐसा आइडेंटिटीज नहीं हो तो उस आदमी को हम इंडियन कहेंगे क्या? नहीं ना कहेंगे। तो एक आदमी इंडिविजुअल किसी का क्या आइडेंटिटी है, हम अपने बारे में किसी को क्या बताएंगे? आप अमेरिका जाते हो, बोलते हो ना we are Indians या I am Indians बोलते हो, लेकिन इंडिया है तभी तो आप बोल सकते हो। तो ये चीज़ यूरोपियंस के मन में आना शुरू हो गया था कि हमारी आइडेंटिटीज क्या है, आखिर मेरे को लोग किस तरह से जानेंगे, आखिर मेरे को लोग जानने के लिए कोई तो आइडेंटिटीज होना चाहिए जो बड़े लेवल पे हो। आप छोटा से छोटा देश का देख दो, भूटान तक की मैं बात कर रहा हूँ, अगर भूटान के लोग अमेरिका जाते हैं तो कह सकते हैं ना we are Bhutanese, हम लोग भूटान से बिलोंग करते हो कह सकते हैं, उनका एक आइडेंटिटीज बन जाता है। एग्जैक्टली यही फीलिंग जो है यूरोपियंस के मन में आना शुरू हो गया था, है ना। तो क्या आना शुरू हुआ था? तो जब फ्रेंच रिवॉल्यूशन स्टार्ट हुआ और उसके बाद फ्रेंच रिवॉल्यूशन जो है ना लोगों के मन में एक सेंस लाया, और उस सेंस क्या लाया? तो we all are collective identity amongst the French people. हम सभी लोगों का एक कलेक्टिव आइडेंटिटीज होना चाहिए, हम सभी लोगों का एक कलेक्टिव आइडेंटिटीज होना चाहिए। मतलब जैसे इंडिया में क्या है कि हम सभी लोगों का गोरा काला ऊंचा नीचा छोटा बड़ा जैसा भी जो भी है, गरीब अमीर, सबका एक सिंगल आइडेंटिटीज है इंडियन। उसी तरह से फ्रेंच लोग भी ये सोचे कि हम लोग का कुछ कलेक्टिव आइडेंटिटीज होना चाहिए। और वो कलेक्टिव आइडेंटिटीज में क्या क्या आता है भाई? तो ideas of ideas of la patrie and le citoyen. ये क्या है बच्चा? La patrie and le citoyen, किसी को आइडिया है क्या इसके बारे में? Kritika Maurya welcome back, good evening. La patrie and le citoyen क्या है बच्चा? जय किशोर गुड इवनिंग। इसका मतलब बताइए, la patrie and le citoyen.
फादरलैंड, बहुत अच्छा कृतिका, फादरलैंड की बात कर रहा बच्चा। तो देखो हम लोग कहते हैं ना भारत माँ, हम लोग कहते हैं ना, इसका मतलब है कि भारत माँ एक सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन कर रहा है। इसी तरह से उन्होंने क्या किया कि हम जिस देश में जन्म लिए, जो देश मेरा वो फादरलैंड की तरह बिहेव होना चाहिए, वो हमारा आइडेंटिटी होना चाहिए। आपका आइडेंटिटी जैसे आपके पिता के थ्रू होता है ना, आपके फादर के थ्रू, उसी तरह से हर एक आदमी का आइडेंटिटीज होना चाहिए और उसी को कहते हैं la patrie, that is fatherland. और ली सिट्रियन का मतलब होता है क्या, उस पर्टिकुलर देश का नागरिक। जैसे इंडियन सिटीजनशिप दिया जाता है, उसी तरह से मेरा भी कोई सिटीजनशिप होना चाहिए। ये आइडिया किसके मन में आया? कलेक्टिवली फ्रेंच पीपल के मन में आया, है ना। इसके अलावा न्यू फ्रेंच फ्लैग होना चाहिए। न्यू फ्रेंच फ्लैग, फ्लैग क्या करता है? फ्लैग कुछ करता नहीं, ऐसा थोड़ा ना कि भारत का झंडा आप लहराते हो तो कुछ अलग हो जाता है, कुछ दिन बदल जाता है। ये हमारा फीलिंग से जुड़ा हुआ है। जब भी भारत का झंडा छब्बीस जैन हो या पंद्रह अगस्त को, जब भी हम लोग फहराते हैं तो एक अंदर से फीलिंग आता है कि जिसको हम लोग कहते हैं ना कि अंदर से एनर्जी आता है हम लोग को कि हम लोग भारत देश के अभिमान के वो बचाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। बस फ्रेंच जो है that is symbolic, French flag जो था that is symbolic representation of a country. तो एक फ्लैग बनाया गया। इसके अलावा state general was elected and renamed national assembly. एक नेशनल असेंबली बनाया गया। नेशनल असेंबली का मतलब जहां पर वहां के लोग जो हैं जहां बैठकर फ्रांस के अंदर फ्रांस को रिप्रेजेंट कर सकें, है ना। कुछ जैसे हम लोग का पार्लियामेंट कैसे है, उसी तरह से वहां के कुछ लोग जो हैं वो फ्रांस को क्या कर सके, रिप्रेजेंट कर सके। जैसे हम लोग कहते हैं ना नरेंद्र मोदी भारत का रिप्रेजेंटेटिव है, हमारा प्रधानमंत्री अगर तेज तर्रार है तो ये भारत को दिखाता है कि भारतीय कैसे हैं। इनसे पहले जो हमारे प्रधानमंत्री थे वो बहुत सीधे और शांत थे, ये हमारे पूरे इंडियंस के बारे में दिखाता था, पॉपुलेशन के बारे में कि हम सभी लोग ऐसे ही हैं। तो ये हमारा आइनिक आइकॉनिक रिप्रेजेंटेशन होता है ना। इसके अलावा new hymns composed and oath taken, जैसे हम लोग का कैसे है जना गण मना, उसी तरह से आपका वंदे मातरम, जब भी ये गाते हैं तो अंदर से एक फीलिंग आता है ना। हेम्स का मतलब एक राष्ट्र का गीत कह सकते हो आप, है ना। राष्ट्र का जैसे हम लोग जना गना कहते हैं ना, जैसे ही गाना गाते हो कहते हैं कि खड़ा हो जाना चाहिए उसके सम्मान में। वो कोई आदमी थोड़े ना जो उसको सम्मान चाहिए, लेकिन फिर भी हम उसको सम्मान रिस्पेक्ट देकर हम उसको रेस्पेक्ट देकर इस देश को रेस्पेक्ट देते हैं ना। तो उसी तरह से एक न्यू हिम्स कंपोज्ड किया गया, जैसे हमारा नेशनल सॉन्ग, बिल्कुल कृतिका सही बोली है, नेशनल सॉन्ग। इसके अलावा सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम, जैसे इंडिया में सेंट्रलाइज है that is controlled from Delhi, उसी तरह से फ्रांस के अंदर भी कुछ होना चाहिए। इसके अलावा internal custom duty and dues were abolished. देखो एक छोटा सा एक चीज़ बताता हूँ, जैसे आप मान लो जो दिल्ली में रहता है, तो दिल्ली से सामान अगर आप ले जाते हो यूपी, तो आप क्या एक्स्ट्रा पैसा देते हो क्या? सागर गुड इवनिंग, आप एक्स्ट्रा पैसा देते हो क्या? बिल्कुल नहीं देते हो। अगर आप पर्सनल यूज करने के लिए दिल्ली से सामान यूपी ले जा रहे हो तो इसका कोई एक्स्ट्रा पैसा नहीं देते हो। हाँ अलग बात है आप ट्रेड करते हो, बिजनेस करते हो, तो उस केस में आप ऐसा नहीं कर सकते, you have to pay G S T, और उसके बाद आप कहीं भी ले जा सकते हो। पर europe के अंदर बहुत ख़राब स्थिति था, छोटा छोटा बॉर्डर बने हुए थे। जैसे आप देखते होगे ना, मेला के समय में मेला के समय में जिस रोड में चले जाओ वहाँ पर बैरियर लगा होता है, और उसके बाद वहाँ पर कलेक्शन सेंटर होता है कि आप यहाँ से गाड़ी लेकर आए हो तो यहाँ पैसा दो, यहाँ से गाड़ी लेकर आए हो तो यहाँ पैसा दो। बस एग्जैक्टली europe में उसी तरह से था। एक अगर सामान होता था ना, एक सामान को दूसरे तरफ ले जाने में अगर पहले पाँच रुपया प्राइस था तो एक रुपया इसमें टैक्स लग जाता था, छः रुपया बनता था। फिर आगे गया तो फिर से इसमें एक रुपये का टैक्स जुड़ गया, सात रुपया हो गया, और इसी तरह से प्राइस इसका कंटिन्यूस। टूल सर मतलब क्या है भाई? तो यह कंटिन्यूसली क्या हो गया, कंटिन्यूसली ये बढ़ता चला जाता था। इससे क्या होता था कि वहाँ के जो आम लोग होते थे उन आम लोगों के ऊपर बर्डन बढ़ता था, जो वहाँ के आम पीपल होते थे उसके ऊपर क्या बढ़ता था, बर्डन बढ़ता था। तो ये गड़बड़ था जिसको क्या किया गया, एबोलिस्ट किया गया, मतलब ख़त्म किया गया। इसके अलावा uniform system of weight and measure were introduced. पहले europe में क्या होता था, उस देश का अलग वेटिंग सिस्टम है, सिटी में होता है, बिल्कुल होता है भाई, लेकिन वो ध्यान रखना, एक होता है आपका उसको क्या बोलते हैं, टोल टैक्स। अच्छा टोल टोल बोल रहे थे आप, हाँ टोल टैक्स होता है बच्चों, टोल टैक्स दूसरा चीज़ है, ठीक है ना। टोल टैक्स को आप इससे नहीं जोड़ सकते हो, टोल टैक्स दूसरा चीज़ होता है, वो प्राइवेट कंपनी बनाती है रोड, एक रोड जो है प्राइवेट कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और उस रोड पर चलने के लिए आपको पैसा देना पड़ता है, ठीक है ना। वो सरकार का नहीं होता, प्राइवेट कंपनी का होता है टोल टैक्स, ठीक है ना।
तो यहाँ पर क्या होता है, तो यहाँ पर क्या था ना कि बॉर्डर बना हुआ था, उस बॉर्डर को पार करने के बाद आपको पैसा देना पड़ता था, है ना। और वेट जो था ना सबका अलग अलग था, किसी यहाँ छह सौ ग्राम का एक किलो था, किसी यहाँ आठ सौ ग्राम का एक किलो था। ये that is confusion and chaos था। ये क्या करता था, कंफ्यूजन क्रिएट करता था। हर्षित हर्ष हाय, ये क्या करता था, कंफ्यूजन को क्रिएट करता था बच्चा। और इसीलिए क्या किया गया, यूनिफॉर्म सिस्टम बनाया। फ्रांस के अंदर ये स्थिति था और French became the common language. पहले क्या था, जैसे हम हिंदुस्तान की बात करते हैं ना, हिंदुस्तान में करीब ट्वेंटी मान लेते हैं थर्टी स्टेट्स है, ठीक है ना, और इन थर्टी स्टेट्स का अलग अलग लैंग्वेज है, लेकिन फिर भी एक कॉमन लैंग्वेज हम लोग पूरे हिंदुस्तान का मान कर रखे हैं ना, that is Hindi. बस उसी तरह से फ्रांस का एक ऑफिशियल लैंग्वेज बनाया गया, that is French. बाकी क्या होता था ना, पहले लोकल लैंग्वेज में बोला जाता था। Sanjeev Kumar good evening. Local language में बोला जाता था, अलग एरिया का अलग होता था, जो कंफ्यूजन को क्रिएट करता था। लोग ये समझ नहीं पाते थे कि किस लैंग्वेज में मेरे को बात करना है ना। तो यहाँ तक आप समझ गए ना फीलिंग ऑफ नेशनलिज्म क्या होता है, फ्रेंच लोगों के मन में किस तरह का फीलिंग आया, ये सारे फीलिंग्स आए, उसके बाद ही वो आगे का काम कर सका, है ना। प्रशांत सिंह बिल्कुल इंग्लिश ही नहीं है, बाईस लैंग्वेजेज है हमारा, बाईस लैंग्वेज है जो जिसके थ्रू आप कोई भी सरकारी काम कर सकते हो, इनफैक्ट भोजपुरी भी। अब आते हैं, एक नया स्टार का जन्म होता है, ठीक है ना, नेपोलियन। यूरोप में जैसे कहते हैं ना कि भारत में चंद्रगुप्त थे या अकबर, जो भी कह लीजिए, उसी तरह से यूरोप में नेपोलियन थे। नेपोलियन बोनापार्टे इनका पूरा नाम था। और सही मायने में नेपोलियन के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। नेपोलियन एक सैनिक था बस। जिस तरह से जर्मनी के अंदर हिटलर एक सैनिक था ना, उसी तरह से नेपोलियन भी एक सैनिक था। और ये सैनिक था होते हुए भी इसके अंदर जो फ्रांस के अंदर जो कियोस फ्रांस के अंदर जो कियोस और कंफ्यूजन था, उसका ये फायदा उठाते हुए डिक्टेटरशिप लागू किया। फ्रांस के अंदर कोई किसी को राजा नहीं मान पा रहा था। बहुत लोग जो थे वहाँ के जो राजा थे लुइस फिलिप, उनसे खफा थे, और लोगों के भावना को समझते हुए इसने क्या किया, वहाँ पर डिक्टेटरशिप लागू किया। इसका जन्म हुआ था पंद्रह अगस्त को, है ना, और जब मरा तो उस समय पाँच मई हो रहा था। फ्रांस में इनका जन्म हुआ था पंद्रह अगस्त सत्रह सौ उनहत्तर को।
है ना। तो ये जो था एक सैनिक था, और सैनिक होते हुए भी फ्रांस के भावना को समझते हुए वहां पर डिक्टेटरशिप का काम किया। तो कहने के लिए नेपोलियन जो है शुरुआत में लोगों के भावना का यूज करके वहां का राजा बन गया, और ये जो है फ्रांस के अंदर बहुत कुछ लागू किया, बहुत कुछ चेंजेज लाया। वो चेंजेज अच्छा भी हो सकता है, खराब भी हो सकता है। क्या क्या लाया? तो सबसे पहली बात कि जो नेपोलियन थे उन जो रूल किए हैं सेवनटीन नाइंटी नाइन से लेकर एटीन फिफ्टीन तक, सोलह साल, सेवनटीन बिल्कुल, he was French military and political leader. तो सबसे पहली बात कि सेवनटीन नाइंटी नाइन से एटीन फिफ्टीन तक वो रूल किया है ना, सोलह साल। याद रखना, ये पूछा जाता है। Gained absolute power in seventeen ninety nine. अब यहां पर ध्यान रखिएगा, gain absolute power, absolute power का मतलब क्या हो गया? सर्वे सर्वा, मतलब लीडरशिप, पूरा कंप्लीट लीडरशिप इसके कंट्रोल में आ चुका था। He was the head of the total French country, ये पूरा का पूरा हेड था। अब एक आदमी अगर डिक्टेटर बन जाएगा, एक आदमी, तो अपने अनुसार वो क्या करेगा? रूल और रेगुलेशन को चेंज करेगा। अपने अनुसार रूल और रेगुलेशन को क्या करेगा? वो चेंज करेगा। एग्जैक्टली नेपोलियन भी यही काम किया। वो अपने फेवर में वो अपने फेवर में रूल और रेगुलेशन को चेंज किया, और वही जो रूल और रेगुलेशन को चेंज किया, कब किया? इन एटीन हंड्रेड फोर, जिसको नाम दिया गया सिविल कोड ऑफ एटीन हंड्रेड फोर, और नहीं तो नेपोलियन कोड। आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है, सिविल कोड ऑफ एटीन हंड्रेड फोर, या फिर आपसे पूछा जा सकता है नेपोलियनिक कोड, दोनों में से कुछ भी पूछा जा सकता है। क्लियर ना? यहां तक क्लियर हो गया होगा। हम लोग हैं जो बिल्कुल अच्छे से आराम से करते चल रहे हैं। तो क्या किया, सेवनटीन नाइंटी नाइन में नेपोलियन वहां का राजा बना। सेवनटीन नाइंटी नाइन में राजा बनने के बाद एटीन हंड्रेड फोर में एटीन हंड्रेड फोर में नेपोलियन कोड लाया, जिसका दूसरा नाम है सिविल कोड ऑफ एटीन हंड्रेड फोर। अब ये सिविल कोड का फीचर क्या था? फीचर आपको पॉइंट वाइज समझना है। तो पहला चीज, जब हम फ्रांस की बात करते हैं ना, तो फ्रांस की स्थिति इंडिया के मुकाबले भी उसमें बहुत ख़राब थी। लोगों में इक्वलिटी नहीं था, लोग हैं जो बटे हुए थे, अलग अलग पार्ट में अकॉर्डिंग टू their position बटे हुए थे, हर आदमी एक दूसरे से अलग था। तो नेपोलियन का पहला काम क्या था ना कि वहाँ पे जो मेजोरिटी में जो लोग थे, जो मेजोरिटी में लोग थे वो पीजेंट्स थे, मतलब गरीब लोग।
जो मेजोरिटी में लोग थे वो गरीब लोग थे, लेबर लोग थे, और उन्होंने किया क्या ना कि इसी मेजोरिटी के जो लोग थे इनका फायदा उठाया, बेनिफिट लिया, और इनके लिए कुछ ऐसा काम कर दिया जिससे कि ये खुश हो जाए। तो एक गरीब आदमी का बच्चा यही सबसे ज़्यादा खुशी होता है ना कि अमीर आदमी उसके बराबर हो जाए, उसको खाने के लिए कुछ मिले ना मिले वो सेकेंडरी है, पर एक गरीब आदमी को अगर अमीर आदमी के बराबर कर दिया जाए ना तो उसकी खुशी बढ़ जाती है। बस नेपोलियन यही काम किया, यहाँ पर पॉलिटिक्स किया हो। हाँ, इंडिया गुलाम था भाई, अंग्रेज की बात नहीं कर रहे, अंग्रेज से पहले की बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है ना। तो क्या क्या किया, equality before the law of established, ये सबसे बड़ा काम किया नेपोलियन वहां के पीजेंट्स के लिए, कि अब यहाँ पर कोई ऐसा कलरकिकल नहीं होगा, कोई नोबेल नहीं होगा, सबके सब जो है क्या होगा, बराबर होगा, मतलब कोई किसी पर अधिकार नहीं दिखा सकता है। ये सबसे बड़ा काम किया। दूसरा, secure the right to property. ये पहले क्या होता था ना कि लोगों के संपत्ति का अधिकार नहीं था, लोगों का जो प्रॉपर्टी होता था ना वो प्रॉपर्टी सरकार की होती, वहाँ की गवर्नमेंट की होती थी, वहाँ की राजा की होती थी, किसी का अपना पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं होता था। वो क्या किया, राइट टू प्रॉपर्टी किया, अपना अपना अधिकार किया। क्लियर। इसके अलावा सिंप्लीफाइड एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स, जो एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स था जो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड था उसको क्या किया, वो सिंप्लीफाइड किया, बहुत सिंपल बनाया, है ना, बहुत क्या किया, सिंपल बनाया। इसके अलावा एबोलिश्ड फ्यूडल सिस्टम, ये फ्यूडल सिस्टम क्या है, कौन बताएगा? What is feudal system, what is feudal system, जल्दी। तो जैसे हिंदुस्तान में पहले कैसे होता था, हिंदुस्तान में पहले कैसे होता था, हम लोग क्या करते थे, पे टू नोबल और clergy. Sir why did he came to India? कौन भाई, नेपोलियन तो इंडिया काहे आएगा?
तो देखो क्या होता था ना कि पहले हिंदुस्तान में कैसा था कि हम लोग बंधुआ मजदूर रखते थे, है ना। उसी तरह से वहाँ पर फ्यूडल सिस्टम होता था। फ्यूडल सिस्टम का मतलब क्या है कि जो अमीर लोग होते थे वो कुछ पैसा दे देते थे, ज़मीन दे देते थे, और ज़मीन देने के बाद उस पर उसका लॉयल्टी लेते थे, पैसा लेते थे। अपना ज़मीन दे दिया कि तुम काम करो, लेकिन उसके एवज में क्या दो, बिल्कुल टू पे टू नोबल और क्लर्जी। ये बता, ये भी लिखना है किसके लिए पेमेंट करना था, तो that is for the land, जो लैंड वो दिया जाता था उसके लिए वो क्या करता था, पेमेंट करता था, ठीक है ना। तो ये चीज को कौन कर दिया, नेपोलियन खत्म कर दिया। इसके अलावा freed peasants from the serfdom and manorial manorial dues, मतलब जो पीजेंट्स लोग थे, जो दूसरे लोगों के क्लर्किकल लोगों के अंडर में जब काम करते थे, उन सबको क्या कर दिया, फ्री कर दिया, है ना। और गिल्ड रेस्ट्रिक्शंस वेयर रिमूव्ड। इसके अलावा जो रिस्ट्रिक्शंस थे, जो गरीब लोग, पीजेंट्स लोग कुछ नहीं कर सकते, और रिस्ट्रिक्शंस को क्या कर दिया गया, खत्म कर दिया। और transport and communication system were improved. Transport और कम्युनिकेशन सिस्टम को क्या किया गया, इम्प्रूव किया गया। तो अगर आपसे पूछा जाए सिविल कोड ऑफ अठारह सौ चार का क्या एडवांटेज था या क्या फीचर था, तो आपको यही सारे पॉइंट्स बताना है कि उसमें क्या क्या किया गया था, जिसको कहा जाता है सिविल कोड ऑफ अठारह सौ चार या फिर नेपोलियोनिक कोड। क्लियर है यहां तक? यहां तक क्लियर? चलिए, डॉक्टर मिंटू मलिक आज नया है, welcome है बच्चा आपका। अब एक चीज और ध्यान देना कि कोई भी चीज अब कभी भी अपने आप में परफेक्ट नहीं होता है, कोई भी चीज अपने आप में कभी परफेक्ट नहीं होता है। नेपोलियन कोड देखकर तो लग रहा है कि नेपोलियन ने बहुत अच्छा काम किया, बहुत अच्छा काम किया, पर नेपोलियन का अपना एक महत्वाकांक्षा था, उसका एक मोटो था कि मेरे को क्या करना है, और उसी के बेस पर वो सारा काम करता जा रहा था, है ना। अब इस नेपोलियन कोड का कुछ ड्रॉबैक था। ड्रॉबैक क्या था कि इंक्रीज टैक्सेस, देश चलाने के लिए भाई पैसा देना पड़ेगा, लोगों के ऊपर टैक्स को इम्पोज्ड कर दिया। क्या तो देश अगर चलाना है, देश में खर्च करना है, आर्मी बड़ी करनी है, क्योंकि वो चाहता था ना कि फ्रांस बहुत बड़ा बन जाए, पूरे यूरोप पर फ्रांस का कब्जा हो, तो इसके लिए लड़ाई लड़नी होगी और लड़ाई लड़ने के लिए पैसे की जरूरत पड़ेगी, और इसके लिए उसने क्या किया, टैक्स को इंक्रीज कर दिया, है ना। Censorship were impose. What is censorship? कौन बताएगा what is censorship? Censorship कहते किसको हैं?
What is censorship? Takir Alam, हाय बच्चा। What is censorship? बच्चा देखो सेंसरशिप क्या होता है ना कि अगर आप कोई काम करते हो, जैसे एक छोटा सा एग्जांपल मैं बताता हूँ, बॉलीवुड जो है, बॉलीवुड में जब भी कोई मूवी बनती है, जब भी कोई मूवी बनती है तो इस मूवी के ऊपर ठीक है बनाने वाला मालिक कोई और है, पर इसके ऊपर कोई किसी ना किसी का कंट्रोल होता है, है ना, किसी ना किसी का कंट्रोल होता है। और जैसा ये सेंसर कहेगा उसके अकॉर्डिंग इसको चेंजेस करना पड़ेगा। आप तो कई बार देखे होंगे, ऋतिक बहुत दिन बाद आए हो बच्चा, तो कई बार आप देखे होंगे कि सेंसरशिप अप्लाई किया जाता है और मूवी का नाम बदल दिया जाता है, मूवी के अंदर कुछ सॉन्ग बदल दिए जाते हैं, कुछ स्टोरी बदल दिया जाता है। इसका मतलब है कि आप जो कुछ भी कर रहे हो उसके ऊपर किसी ना किसी का क्या है, कंट्रोल है। तो पहले क्या था ना कि जैसे हिंदुस्तान की बात करें, मीडिया वाला आप देखते होगे हर मीडिया का खबर अलग अलग होता है। आप कोई भी न्यूज़ चैनल को देख लो, हर न्यूज़ चैनल का खबर अलग अलग आपको नज़र आएगा। किसी में कहा जाएगा नरेंद्र मोदी का गवर्नमेंट बहुत अच्छा है, किसी चैनल में कहा जाएगा कि बिल्कुल नरेंद्र मोदी बहुत अच्छे, हाँ ये सारे मूवी हैं जो इस तरह से कंट्रोवर्शियल रहे हैं। तो ये जो होता है ना, आप देखोगे हिंदुस्तान में कोई सेंसरशिप नहीं है, जिसको जो मर्जी है उसके अकॉर्डिंग वो अपना व्यू को रख रहा है। पर नेपोलियन बोला ऐसा नहीं चलेगा, वही करना पड़ेगा जो नेपोलियन के फेवर में होगा। मीडिया अपना कोई काम नहीं कर सकती, कोई ऐसा काम नहीं होगा जो कि नेपोलियन के अगेंस्ट में जाएगा। इसीलिए कहते हैं सेंसरशिप को इम्पोज कर दिया कि सरकार के अगेंस्ट में कुछ भी, सरकार के अगेंस्ट में कुछ भी नहीं लिखा जाएगा। बच्चे लोग जो भी मेरे से जुड़े हैं उन सब के बारे में मेरे को पता है भाई। इसके अलावा इसने क्या किया, देखो नेपोलियन का क्या था मोटो, पूरे यूरोप पर कब्जा करना, पूरे यूरोप पर क्या करना, कब्जा करना नेपोलियन का मोटो था। तो उसके लिए उसको चाहिए था ह्यूज आर्मी, बहुत लंबी चौड़ी आर्मी। तो उसने किया क्या, जो फ्रेंच पीपल थे उन सबको बोला कि आपको आर्मी जो है ज्वाइन करना पड़ेगा। ये मैटर नहीं करता कि आपको ज्वाइन करना है नहीं करना, गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग। जैसे इजराइल में कैसे है कि मिनिमम आपको तीन साल के लिए आर्मी ज्वाइन करना पड़ेगा इजराइल के अंदर, उसी तरह से फ्रांस में भी ये नेपोलियन कर दिया था कि कोई भी हो, सेंसरशिप रिपीट, अच्छा ठीक है, कोई भी हो आपको आर्मी को ज्वाइन करना पड़ेगा। सेंसरशिप कुछ नहीं होता बच्चा, ओनली कंट्रोल, बस यही जानिए, कंट्रोल। किसी भी चीज़ पे कंट्रोल अगर आप कर रहे हो that is censorship. किसी भी चीज़ पे अगर आप कंट्रोल कर रहे हो, मतलब मान लो कि जो खबर है, आ, अभी मैं पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को, ठीक है ना, अगर मान लो कि कोई ऐसा कानून बना दिया जाए या कोई ऐसा ऑर्गेनाइजेशन बना दिया जाए, वो ये देखे कि मैं क्या पढ़ा रहा हूँ। अभी तो मैं कुछ भी आपको पढ़ा सकता हूँ, तेनालीराम का स्टोरी भी पढ़ा सकता हूँ, वही तो मेरे ऊपर कंट्रोल नहीं है। पर जब सेंसरशिप आ जाएगा ना तो मेरे ऊपर एक कंट्रोल हो जाएगा कि आप ऐसे नहीं कर सकते, आप ये नहीं कर सकते। आप इंडिया में अगर सेंसर, कोई बात नहीं दिव्यांशु, इंडिया में अगर सेंसर लगा दिया जाए मीडिया के ऊपर, तो ये मान के चलिए कि नरेंद्र मोदी के अगेंस्ट में कोई भी मीडिया कुछ नहीं बोल सकता, चाहे वो एन डी टी वी हो या फिर कोई और न्यूज़ चैनल। आप एन डी टी वी देखते हो ना, हमेशा आप देखोगे नरेंद्र मोदी के अगेंस्ट में वही बात करता है। ऐसा इसलिए करता है क्योंकि हिंदुस्तान में मीडिया के ऊपर सेंसरशिप नहीं है। लेकिन नेपोलियन ये गलती नहीं किया। नेपोलियन क्या कर दिया, वहाँ सेंसरशिप लगा दिया कि जो भी लोग बुक लिखेंगे, जो भी न्यूज़ चैनल छपेगा वो सरकार के फेवर में होगा। नेपोलियन का खाली गुण का बखान किया जाएगा कि नेपोलियन महान है, नेपोलियन वहाँ के लोगों के फेवर में काम कर रहा है, नेपोलियन भगवान के गॉड के जैसा काम कर रहा है, नेपोलियन को सभी लोगों की चिंता है। सिर्फ और सिर्फ नेपोलियन के फेवर में लिखा जाएगा। ये था आपका सेंसरशिप में, है ना। और force to join French army. तो ये सब क्या है, that was the drawback of civil code of eighteen hundred four. कौन चाहता है कि हम टैक्स को ज़्यादा दें, कौन चाहता है कि सेंसरशिप अप्लीकेबल हो, और किसको जरूरी है, जिसको मन है वो जाएगा, जिसको मन है वो नहीं जाएगा आर्मी में। ज़बरदस्ती आप किसी को कैसे बना सकते हो, है ना। तो क्या कहा, Napoleon took away political freedom, increase taxes, imposed censorship and forced people to join French army. Guild restriction क्या है भाई, गिल्ड रिस्ट्रिक्शन क्या है भाई, कौन बताएगा? गिल्ड रिस्ट्रिक्शन कहाँ है लिखा हुआ? What is guild restriction?
Restriction to state और आर्मी, लोकल टैक्स। नहीं, वहां पर क्या था ना कि मैंने आपको पहले बताया कि छोटा छोटा एरिया में बटा हुआ था। फ्रांस ही जो था छोटे छोटे एरिया में बटा हुआ था, और एक एरिया से दूसरे एरिया में जाने के लिए, एक एरिया से दूसरे एरिया में काम करने के लिए, एक एरिया का लेबर दूसरे एरिया में जाकर काम नहीं कर सकता है। तो ये सब छोटे छोटे रिस्ट्रिक्शंस थे। उन सारे रिस्ट्रिक्शंस को क्या कर दिया गया, नेपोलियन जो है रिमूव कर दिया। फ्रांस में कोई भी आदमी कहीं भी जाकर कुछ कर सकता है, कहीं भी काम ले सकता है, कहीं पर काम शुरू कर सकता है। और ये सारे के सारे जो रिस्ट्रिक्शंस थे उन सारे रिस्ट्रिक्शंस को क्या कर दिया गया, रिमूव कर दिया गया। अब आते हैं the making of nationalism in Europe. तो europe की स्थिति तो बहुत खराब थी, ये तुम लोग को पता चल गया है ना। europe में कोई भी ऐसा स्टेट नहीं था या कोई ऐसा देश नहीं था जिसके अंदर कॉमन आइडेंटिटी या फिर कल्चर हो, कॉमन आइडेंटिटी या फिर कल्चर हो, ऐसा कोई भी स्टेट नहीं था। मतलब क्या है, अगर इतना बड़ा फ्रांस है तो इसके अंदर छोटे छोटे एरिया है, छोटे छोटे एरिया है। इस एरिया का कल्चर अलग होता था, इस एरिया का कल्चर अलग होता था, उसी तरह से इस एरिया का लैंग्वेज अलग होता था, इस एरिया का लैंग्वेज अलग होता था। और ये जो चेंजेस था ना, एक इसको नेशन स्टेट बनने से रोक रहा था। नेशन स्टेट बनने से क्या कर रहा था, इसको रोक रहा था। एक नेशन स्टेट तभी बनेगा जहां पर लोग एक जैसा लैंग्वेज बोलेंगे, एक जैसा कल्चर होगा। हिंदुस्तान में हम लोग देखते हैं दिवाली अगर मनाते हैं तो पूरे हिंदुस्तान में मनाया जाता है। ऐसा है क्या कि दिल्ली में मनाया गया यूपी नहीं मनाया, या यूपी में मनाया गया हरियाणा नहीं मनाया गया? पूरे भारत में मनाया जाता है। This show the nationalism, मतलब यहाँ के लोगों का कल्चर एक जैसा है। पूरे हिंदुस्तान में आप कहीं भी इंग्लिश बोल सकते हो, पूरे हिंदुस्तान में आप कहीं भी हिंदी बोल सकते हो, कहीं भी। ऐसा नहीं है कि आप कहीं हिंदी बोलोगे, ठीक है लोग कहीं समझेंगे कहीं नहीं समझेंगे, पर आप हिंदी बोल सकते हो। That show the nationalism. पर europe में ऐसा नहीं था, है ना। एग्जाम्पल दिया है, एग्जाम्पल हंगरी बहुत छोटा सा देश जहां पर half of the population spoke Magyar and बाकी का आधा जो बोलता था dialects in the Galicia people spoke Polish. मतलब एक छोटा सा देश जहां पर आधे लोग कुछ और बोल रहे हैं और आधे लोग कुछ और बोल रहे हैं, फिर नेशनल लैंग्वेज बन कैसे सकता है, है ना। तो ये नेशनलिज्म की शुरुआत होती है कहाँ, europe में।
अब यहाँ से शुरू होता है फ्रांस के सोसाइटी की बात हम लोग कर रहे हैं, वहाँ का सोशल स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं। तो फ्रांस का जो सोसाइटी था वो आपका अलग अलग पार्ट में बटा हुआ था, अलग अलग पार्ट में बटा हुआ था। कौन कौन सा पार्ट था? तो एक तो एरिस्टोक्रेट थे, एक एरिस्टोक्रेट थे, एक पीजेंट थे, और एक इन दोनों के बीच में मिडिल क्लास थे। और मिडिल क्लास कौन थे, कौन बताएगा कि मिडिल क्लास कौन बने जो बाद में बने थे? मिडिल क्लास जो बने थे वो बाद में बने थे। कौन थे भाई middle class? Rich people. Rich people तो एरिस्टोक्रेट ही थे। क्लियर लिखिए। एजुकेटेड लॉयर, बिल्कुल सही जवाब है Priyanshu. Educated people from third state, बहुत अच्छा। तो देखो यहाँ पर क्या है, एक तो एरिस्टोक्रेट हो गए। एरिस्टोक्रेट में कौन आते थे? तो आपका जो शासन चलाता, वहाँ के जो राजा होता था, या फिर जो राजा से जुड़ा हुआ लोग होता था, अधिकारी होता था, गवर्नमेंट से जुड़े हुए लोग, वो तो एरिस्टोक्रेट में आ गए। एक पीजेंट्स होते थे जो कि लेबर का काम करते थे, जो नौकरी करते थे, वो पीजेंट्स हो गए। और इन्हीं पीजेंट्स में से कुछ लोग जो थे वो थोड़े से पढ़ लिख गए, बिजनेस स्टार्ट करके बिजनेसमैन बन गए। यस सही बोल रहे हैं, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बिजनेसमैन बन गए। वैसे लोग आपका क्या बन गए, मिडिल क्लास हो गए। तो एरिस्टोक्रेट का क्या था कैरेक्टर? तो इसका बात अगर इस एरिस्टोक्रेट की बात करते हो तो ये आपका लैंड ओनिंग क्लास, मतलब इनका अपना जमीन था, इनका अपना जमीन था। इसके अलावा ये फ्रेंच लैंग्वेज को बोलते थे। उस समय फ्रेंच लैंग्वेज को बहुत हाई फाई लैंग्वेज माना जाता था। जैसे हिंदुस्तान में जो पढ़े लोग होते हैं, रीड कैरेक्टर, <laughs> जैसे हिंदुस्तान में लोग अपने आप को कुछ अलग दिखाते हैं या कुछ ज़्यादा पढ़े लिखे होते हुए इंग्लिश बोलते हैं ना, और इंग्लिश बोलने वाले को हम लोग एक तो नॉर्मल कॉमन सा चीज़ होता है, हम लोग सोचते हैं बहुत पढ़ा लिखा आदमी है। बस उसी तरह से वहाँ के जो एरिस्टोक्रेट थे वो क्या बोलते थे, फ्रेंच लैंग्वेज बोलते थे। इसके अलावा फैमिली कनेक्टेड थ्रू मैरिज, ये अपना शादी अपने में ही करते थे। जो भी एरिस्टोक्रेट थे वो अपना शादी अपने लोगों के बीच में ही करते थे, है ना, कभी भी ये अपने सोसाइटी से बाहर नहीं निकलते थे। इसीलिए united in common way of life, इनका लाइफ एक जैसा था क्योंकि सभी लोग एक दूसरे से जुड़े हुए थे। और न्यूमेरिकली ये स्मॉल ग्रुप, ऐसे भी वैसे भी जो अच्छे लोग होते हैं वो तो छोटे ही होते हैं ना, कम ही होते हैं। एरिस्टोक्रेट अगर ज़्यादा हो जाता तो फिर ये एरिस्टोक्रेट कहलाता कैसे? हिंदुस्तान में भी तो एरिस्टोक्रेट आपको मिल जाएगा और उनका भी पॉपुलेशन बाकियों के कंपैरिजन में क्या होगा, कम होगा। क्लियर?
अब आते हैं नेक्स्ट, पिजेंट्री की बात कर लेते हैं। वही गरीब लोग, जैसे यहाँ पर जो लोग काम कर रहे हैं ना, आज भी आपको जो लेबर लोग मिलते हैं बच्चा, एक तरह से समझिए पिजेंट्री अलग बात है कि कानूनी रूप से वो हमारे बराबर हैं, पर वाकई में वो हमारे बराबर है क्या? बिल्कुल नहीं। तो पिजेंट्री क्या है भाई? तो पहली बात, इनका पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा, इनका पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होता था। दूसरा चीज़, ये एरिस्टोक्रेट का जो ज़मीन होता था उसी ज़मीन का ये देखभाल करते थे, बिल्कुल। तो उसी ज़मीन का ये क्या करते थे? देखभाल करते थे। कौन? पिजेंट्री। और लास्ट में एक मिडिल क्लास आए। मिडिल क्लास मतलब कि एजुकेटेड क्लास हो गए, और इन्होंने ही सही मायने में नेशनलिटी गेन्ड पॉपुलैरिटी थे। इन्होंने लोगों के मन में नेशनलिटी को फीलिंग को क्या किया? इनहेंस किया। ये अपने राइटिंग से हो या फिर अपने कैरेक्टर से हो, इसके थ्रू इन्होंने क्या किया, लोगों को एक दूसरे से, जो पिजेंट्री थे उनको एक दूसरे के साथ जोड़ना शुरू कर दिया, है ना। तो तीन क्लास हुआ फ्रांस के अंदर। First one is the aristocrat, second one is the peasant and third one is the middle class. बिल्कुल इसका नोट्स बच्चा मैं व्हाट्सएप पे सेंड करूंगा भाई, और नोट्स जो है पूरे दो दिन लग गए बनाने में, पूरे दो दिन लग गए बनाने में, अच्छे से बनाया हूं मैं, और याद करना आसान है, ये ध्यान रखना। अब आते हैं मिडिल क्लास का आइडिया क्या था, सही मायने में मिडिल क्लास का क्या आइडिया था। कलर्जी, हाँ कलर्जी भी था बच्चा। कलर्जी में आते थे पोप लोग आते थे, है ना, माने कहते थे ना राजा और मंत्री, तो कलर्जी में वही लोग आते थे जिनका सोशल स्टेटस जो था ना पिजेंट्री से बहुत ऊपर था। वो लगभग जो थे एरिस्टोक्रेट के बिल्कुल सटा हुआ छोटा नीचे वाला के पार्ट में आते थे, ठीक है ना। जैसे कि आपका जो आपका वहाँ के चर्च में जो लोग काम करते थे उनके पास स्पेशल अधिकार होता था। बिल्कुल मैं काम करता हूँ, मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं सिर्फ आपके लिए काम करता हूँ, है ना, इसमें मेरा भी कुछ अपना स्वार्थ है, इसीलिए मैं हार्ड लेबर करता हूँ। और आज पूरे दिन तो मैं बस लैपटॉप पे ही बैठा रह गया पूरा दिन।
ठीक है ना। कल संडे होगा, कल थोड़ा सा आराम करूंगा और बाकी दिन काम तो होता है। नोट्स एक बार के लिए होता है बच्चा, हमेशा काम आता है। तो यहाँ पर हो गया मिडिल क्लास का आइडिया क्या था, जो मिडिल क्लास जो इमर्ज हो रहे थे, जो भी मिडिल क्लास इमर्ज हो रहे थे उनका आइडिया क्या था, तो एक नेशनलिज्म लाइक कॉमन लैंग्वेज हो और कॉमन कल्चर हो, उनका मोटो था। और दूसरा चीज लिबरल नेशनलिज्म होना चाहिए। लिबरल नेशनलिज्म क्या होता है बच्चा, what is liberal nationalism? बिल्कुल सही बोले हो दिव्यांशु। कल नहीं होगा बच्चा, tomorrow is Sunday, tomorrow is Sunday. Sunday को बच्चा थोड़ा सा आराम करता हूँ। आराम क्या करता हूँ मतलब इसी में लगा रहता हूँ, ऑफलाइन वीडियो अपलोड करता हूँ। ऑफलाइन वीडियो भी तो बनाना है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हर एक चीज़ का इम्पोर्टेंस होता है। तो इसमें सारा कुछ मैंने एंट्री कर दिया है। मेरे समझ से आपका मेहनत जो है ना नाइन्टी परसेंट कम हो जाएगा, सिर्फ दस परसेंट मेहनत बचेगा अगर आप इन नोट्स के थ्रू अगर आप वर्क करते हो तो। तो लिबरल नेशनलिज्म का मतलब क्या है ना कि देखो दो चीज़ होता है, है ना, हमारे आसपास में दो लोग, दो तरह के लोग होते हैं। एक जो होता है ना वो बिल्कुल सडन चेंजेस चाहता है, एक जो होता है वो क्या चाहता है, सडन चेंज। और एक होता है कि चेंज तो हो, चेंज तो हो बट not sudden. दो तरह के लोग होते हैं। एक कहता है कि तुरंत होना चाहिए और एक कहता है कि ठीक है चेंज तो हो पर that not be sudden, क्योंकि सडन चेंजेस कोई भी कैसा भी हो that is not favour the society. तो जो लिबरल नेशनलिज्म, ये जो मिडिल क्लास थे, वो मिडिल क्लास ये चाहते थे कि फ्रांस के अंदर चेंजेज हो, फ्रांस में सब कुछ बदले, पर that must be liberal, मतलब खून खराबा होकर नहीं होना चाहिए। ये बदलाव धीरे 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 आना चाहिए, है ना। तो लिबरल नेशनलिज्म का मतलब क्या है? तो लिबरल नेशनलिज्म का मतलब है that is freedom of individual. हर एक आदमी अपने आप में फ्री हो, उसका जो मन करता है वो करे, वो जहाँ जाना चाहता है वहाँ जाए। इसके अलावा इक्वलिटी बिफोर लॉ, पहले क्या था कि एरिस्टोक्रेट कुछ भी करे उनके खिलाफ किसी तरह का कोई केस नहीं हो सकता था, लॉ के अकॉर्डिंग उनको कल्प्रिट नहीं माना जा सकता था एरिस्टोक्रेट। इसके अलावा गवर्नमेंट पीपल एग्रीमेंट, मतलब क्या हुआ कि जो गवर्नमेंट बनेगा वो गवर्नमेंट में आम आदमी का किसी ना किसी से तरह से पार्टिसिपेशन होना चाहिए, कॉमन पीपल का। तो गवर्नमेंट एंड पीपल एग्रीमेंट। और last one, end of autocracy rule and clerical privileges. मतलब क्या हो गया कि जो ऑटोक्रेट्स थे उनका रूल अब खत्म होना चाहिए, और जो क्लर्किकल प्रिविलेजेस थे उसको भी क्या होना चाहिए, खत्म होना चाहिए। And constitutions and representative government, this is very very important, है ना। This one is the very very important. Constitution and representative government का मतलब ये है कि सरकार चाहे जिसकी भी बने, गवर्नमेंट चाहे जैसी भी हो, पर that must be work according to constitution. क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग अगर कोई काम करेगा ना तो कभी भी वो गलत काम कर ही नहीं सकता, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में कभी कोई गलत चीज लिखा नहीं होगा। तो ये आपका मिडिल क्लास लिबरल नेशनलिज्म को रिप्रेजेंट करता है। ये जितना भी चीज मैंने आपको बताया that represent the liberal nationalism. पर फिर भी नहीं, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट नहीं, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट उसको नहीं बोलेंगे, उसको कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट हम लोग बोलेंगे, रिपब्लिक कह सकते हैं, ठीक है ना। तो कहता है फिर भी दो तरह का प्रॉब्लम था उनका लिबरल नेशनलिज्म में। उनके लिबरल नेशनलिज्म में दो तरह के प्रॉब्लम थे। वो दो प्रॉब्लम क्या क्या थे? तो लिबरल नेशनलिज्म तब तक नहीं आ सकता था जब तक कि सभी लोगों को वोटिंग करने का अधिकार ना दे दिया जाए। तो only men above twenty one allowed to vote, है ना। और दूसरा एक ये प्रॉब्लम था कि सिर्फ और सिर्फ वोट कौन देगा, तो ओनली मेन, जिनकी उम्र इक्कीस से ऊपर हो। और एक और जो मेन चीज़ था, state to state trade restrictions, मतलब एक स्टेट दूसरे स्टेट में ट्रेड करने के लिए अलग से टैक्स पे करता था, जिसके कारण वहां पर सामान का प्राइस, हिटलर जो वो तो बच्चा मोनार्क था, मोनार्क भी नहीं कहेंगे उसको, उसको कहेंगे हम लोग, हिंदी में तो मेरे को याद आ रहा है बच्चा, तानाशाह कहते हैं उसको, ऐसे उसका इंग्लिश में कोई किसी को आइडिया है क्या? Rock gaming good evening. तानाशाह का क्या होता है इंग्लिश बच्चा? Dictatorship, yes very good Priyanshu, that is dictatorship. वो डिक्टेटर था, ठीक है ना, जैसे कि नेपोलियन बाद में बन चुका था। तो ये दो दो जो थे ना, ये दो प्रॉब्लम्स थे। इसका मतलब कि अगर लिबरल नेशनलिज्म लाना था तो ये दो प्रॉब्लम को उनको हटाना जरूरी था, ठीक है ना। यहां तक क्लियर है क्या सभी लोगों का? यहां तक सभी लोगों का क्लियर है क्या?
Everything is clear. चलिए अब क्या कहता है, इन एटीन हंड्रेड फोर, कब की बात कर रहा है? एटीन हंड्रेड फोर की बात कर रहा है। Custom union form named Zollverein to solve the above problem. एक कमेटी बनाया गया। ये क्या बनाया गया? एक कमेटी बनाया गया। किसके लिए? तो ये जो दो प्रॉब्लम थे ना, ये जो दो प्रॉब्लम थे, इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए एक कमेटी बनाया गया और उस कमेटी का नाम क्या था? जॉलबेरिन। अब ये याद रखना, ये नाम, ये नाम याद रखना क्योंकि जॉलबेरिन नाम से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है ना। जॉलबेरिन नाम से आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो एक कमेटी बनाया गया, उस कमेटी का नाम क्या दिया गया? जॉलबेरिन। किस लिए बनाया गया? तो जो प्रॉब्लम्स थे उन प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करने के लिए। अब इन्होंने किया क्या, जॉलबेरिन कमेटी जो था, यस सर अब कल यहां तक करने दो, फिर यहां से कल करेंगे हम लोग। तो ये जो कमेटी बनाया गया, इस कमेटी का, कमेटी ने क्या क्या किया? तो पहली बात, फॉर्म्ड और स्टार्टेड बाय पर्सिया। ये जो जॉलबेरिन था किसके द्वारा बनाया गया था? पर्सिया के द्वारा बनाया गया था। किसके द्वारा? पर्सिया के द्वारा। पर्सिया एक देश है europe का। तो पर्सिया के द्वारा एक कमेटी बनाया गया जिसका नाम था जॉलबेरिन। और ये सबसे पहले कहाँ स्टार्ट हुआ भाई? तो that is in Persia. और इसके अंदर इस कमेटी के साथ बहुत सारे जर्मन स्टेट्स भी क्या हो गए, बाद में ज्वाइन हो गए। क्लियर है ना? अब इसके कारण क्या हुआ, जब जैसे ही ये जॉलबेरिन कमेटी काम करना शुरू करी, ऑटोमेटिकली ट्रेड बैरियर जो था वो आपका खत्म हो गया। ऑटोमेटिकली ट्रेड बैरियर क्या हो गया, खत्म कर दिया गया। और एक और सबसे मेन चीज, इंपॉर्टेंट चीज, कि europe के अंदर ना, europe के अंदर जो आपका करेंसी था, europe के अंदर जो करेंसी था, हर एरिए का अलग अलग करेंसी था, हर एरिए का अलग अलग करेंसी था। इसका क्या नुकसान होता था कि यहाँ के लोग यहाँ ट्रेड नहीं कर पाते थे, यहाँ के लोग यहाँ ट्रेड नहीं कर पाते थे, और ये कभी भी नेशनलिज्म का फीलिंग नहीं दे सकता था। तो इन्होंने किया क्या कि ऐसा कोशिश किया कि europe का एक कॉमन करेंसी हो। What is Common currency. और ये कॉमन करेंसी लाने के पीछे का कारण क्या था? तो only for the trade improvement, जिससे कि ट्रेड ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। और शुरुआत में आपका इनिशियली टोटल थर्टी करेंसी थे, जो जॉबल जॉलबरिन के कारण ओनली टू में बदल चुके थे। क्लियर ना? जॉलबरिन के कारण थर्टी जो थे वो किस में बदल गए थे? ओनली टू में बदल चुके थे। तो यहाँ तक सबका क्लियर है? देखो अब यहाँ पर क्या हो गया ना कि मिडिल क्लास, मैं यहाँ से बता देता हूँ जिससे कि आपको सही हो गया। सिंपी गुड इवनिंग, मैं इसलिए यहाँ से बता देता हूँ कि आपको समझना आसान हो जाएगा। मिडिल क्लास जो था उनके मन में कुछ आइडिया था। मिडिल क्लास, मिडिल क्लास मतलब वैसे लोग जो कि आपका क्लर्जी लेवल का नहीं था और ना पीजेंट था। पीजेंट में ही कुछ ऐसे क्लास थे जो इमर्ज किए, पढ़ाई किए, बिजनेस किए, उनके पास पैसा आया, आइडिया आया, और उन्होंने क्या किया कि नेशनलिज्म को दूसरे तरीके से डिफाइन करना शुरू कर दिया। और उनके अनुसार जो नेशनलिज्म था that is common language and common culture के साथ जो है वो चलना चाहते थे, ठीक है ना, common language and common culture. इसके साथ साथ लिबरल नेशनलिज्म को प्रमोट कर रहे थे। कैसे नेशनलिज्म को? Liberal liberal good evening Sambhrant Mani, Sanjeev Kumar good evening. तो ये लिबरल नेशनलिज्म ध्यान से सुनिएगा तो आपको याद होता चला जाएगा। ये मिडिल क्लास जो थे ना, लिबरल नेशनलिज्म को प्रमोट कर रहे थे। अब ये लिबरल नेशनलिज्म है क्या भाई? तो लिबरल नेशनलिज्म का मतलब, लिबरल का मतलब होता है बिल्कुल शांत, लड़ाई झगड़ा से दूर। तो लिबरल नेशनलिज्म का मतलब होता है फ्रीडम ऑफ इंडिविजुअल, हर आदमी का अपना फ्रीडम। दूसरा इक्वलिटी बिफोर लॉ, मतलब लॉ के अकॉर्डिंग कोई बड़ा। अच्छा thanks अंकित भाई, आपका welcome है संभ्रांत मनी। और इक्वलिटी बिफोर लॉ, देखो आज भी अगर हम लोग देखते हैं, मान लो कि कोर्ट के अंदर, अगर हम आज के कंटेक्स्ट की अगर बात करते हैं, कोर्ट में मान लो दो आदमी है, कोर्ट में मान लो दो आदमी है, और इन दोनों आदमी से अगर इन दोनों आदमी एक ही जैसा अगर गलत काम करता है, दोनों के दोनों एक जैसा, लेकिन एक को अगर टू इयर्स की सज़ा मिलती है और दूसरे को फाइव इयर्स की मिलती है, तो हम लोग के मन में क्या आएगा? कानून के प्रति, लॉ के प्रति अंदर से इनजस्टिफिकेशन होगा। क्यों? क्योंकि जब एक ही आदमी, अगर ये अमीर है तो इसको, अगर ये अमीर है तो इसको दो साल की सज़ा और गरीब को पाँच साल की सज़ा क्यों होगी? अगर गलती एक जैसा है तो सज़ा भी बराबर होना चाहिए। तो this is very important, equality before law. Law के सामने जो है सब बराबर होना चाहिए, चाहे वो क्लर्जिकल हो, चाहे वो एरिस्टोक्रेट हो और चाहे वो पीजेंट्स हो, है ना। फ्रांस के सोसाइटी में अच्छा कोई बात नहीं भाई, फ्रांस के सोसाइटी में, लेकिन पिछला क्लास जरूर देख लेना अंकित, क्योंकि पिछला क्लास से ही ये क्लास जुड़ा हुआ है। तो फ्रांस में तीन तरह के सोसाइटी थे और लिबरल नेशनलिज्म इसको प्रमोट करना शुरू कर दिया था, है ना। इसके अलावा government and people agreement, government and people agreement का मतलब ही हो गया कि सरकार में आम लोगों की भागीदारी, मतलब डेमोक्रेसी जैसा ही स्थिति हो, बेशक वो डेमोक्रेसी नहीं हो पर स्थिति कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी के जैसा ही हो, मतलब जो रूल करे उसमें आम आदमी का भी कंट्रीब्यूशन होना चाहिए। कल क्लास नहीं हुई थी। और end of autocracy rule and clerical clerical privilege, सबसे इंपॉर्टेंट चीज एंड ऑफ ऑटोक्रेसी, क्योंकि उसमें ऑटोक्रेसी जो है, ऑटोक्रेसी जो था, ऑटोक्रेसी में आपका जो क्लर्क लोग होते थे या एरिस्टोक्रेट लोग थे, उनके साथ जो है कानून अलग तरीके से बिहेव करता था, सोसाइटी उनके लिए अलग थी और बाकी जो पीजेंट्स थे उनके लिए सोसाइटी अलग थी। तो ये सब लिबरल नेशनलिज्म को प्रमोट करता था। इसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशन एंड रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट, मतलब एक देश का कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए जिस कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग वहां के गवर्नमेंट काम करे। Repeat repeat this topic sir, कौन से टॉपिक को रिपीट करना है बता देना है। तो constitution and representative government, constitution का मतलब क्या हो गया कि एक लॉ होना चाहिए जिस लॉ के अकॉर्डिंग सरकार चाहे जो भी हो, हमारा लीडर चाहे जो भी हो, पर उसके अकॉर्डिंग ही ये काम कर सके। जैसे कि हमारे यहाँ देख लो, नरेंद्र मोदी आज प्राइम मिनिस्टर हैं, कल की डेट में हो सकता है कोई और बनेगा, कल कोई और बनेगा, लेकिन सबके साथ एक चीज है कि they work according to our constitution. वो कुछ ऐसा नहीं कर सकते जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट में काम करता हो, ठीक है ना। इतना आइडिया कौन लाया? मिडिल क्लास, लिबरल नेशनलिज्म में इतना आइडिया वो लेकर आए, पर फिर भी दो प्रॉब्लम थी। कौन कौन से दो प्रॉब्लम? तो एक प्रॉब्लम थी इक्कीस, जो लोग इक्कीस साल से ऊपर के थे, only men allowed to vote, मतलब फीमेल की स्थिति बहुत खराब हो गई। मतलब करीब करीब पचास परसेंट लोग ऐसे थे जो कि फीमेल कैटेगरी से बिलोंग करती थी और उनका किसी भी गवर्नमेंट में पार्टिसिपेशन नहीं था, है ना। और state to state trade restrictions, इसके बारे में मैंने आपको पिछले क्लास में बताया था कि एक स्टेट और दूसरे स्टेट के बीच में ट्रेड रिस्ट्रिक्शंस था। वो रिस्ट्रिक्शन जो था ना, दस रुपये का सामान को बीस रुपया बना देता था, है ना। अगर दिल्ली से कोई सामान यूपी जा रहा है तो दिल्ली में टैक्स लिया जाता था, फिर नोएडा में टैक्स लिया जाता था, फिर आगे फरीदाबाद में टैक्स लिया जाता था, और इस तरह से कर कर के कर कर के वो लखनऊ पहुंचते पहुंचते दस रुपये का सामान बीस रुपया बन जाता था। तो ये प्रॉब्लम थी और इन दो प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए जॉले बरीन बनाया गया। एक कमेटी था, एक यूनियन था।
क्लियर ना? किस चीज को खत्म करने के लिए? तो इन दोनों प्रॉब्लम्स को खत्म करने के लिए क्या बनाया गया? अठारह सौ चौंतीस में एक यूनियन बनाया गया और उस यूनियन का नाम था जॉलेबरीन। ये याद रखिएगा नाम। इसने किया क्या भाई? तो पहली बात आप ध्यान रखिएगा जॉलेबरीन के बारे में कि that is started by Persia. कहीं पर P R U double S I होता है, पर्सिया भी बोलते हैं ना, कहीं पर पर्सिया कहते हैं। तो कौन स्टार्ट किया? पर्सिया स्टार्ट किया और बाद में इसके साथ बहुत सारे देश, जर्मन स्टेट्स क्या हो गए, जुड़ गए, है ना। इसके अलावा because of this trade barrier has finished, और इसी जॉलेबरीन के कारण जो ट्रेड बैरियर था वो ट्रेड बैरियर क्या हो गया, खत्म कर दिया गया। और सबसे बड़ी बात, जो करेंसी था वो करेंसी पहले यूरोप यूरोप के अंदर थर्टी करेंसी थे, डिफरेंट करेंसी, वो सिर्फ और सिर्फ कहाँ पर आकर रह गया भाई? Only two currencies, thirty currency. अच्छा, करेंसी ज़्यादा और कम होने से क्या नुकसान है? अगर करेंसी ज़्यादा होगा तो उससे क्या नुकसान होने वाला है? कोई बताएगा क्या कि अगर करेंसी ज़्यादा हो तो उससे फ़ायदा है कि नुकसान है? सर आपकी गर्लफ्रेंड है? नहीं, गर्लफ्रेंड तो नहीं है मेरी, वुमेन फ्रेंड है। डिफरेंस ऑफ वैल्यू, नुकसान, प्रॉब्लम, ठीक है प्रॉब्लम है। तो मैं प्रॉब्लम तो बता रहा था कि प्रॉब्लम है, पर प्रॉब्लम एक्चुअल में क्या था उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। प्रॉब्लम क्या है ना कि मान लो कि अभी छोटा सा एग्जांपल, यूपी और दिल्ली या फिर बिहार, आप कोई सा भी ले लीजिए। तो मान लो यूपी का करेंसी अलग हो, बिहार का अलग हो, दिल्ली का अलग हो, तो जो लोग दिल्ली से यूपी आएंगे उनका करेंसी तो बेकार हो जाएगा, चेंज करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। जो लोग यूपी से बिहार आएंगे उनके लिए दिक्कत हो जाएगा। मतलब जो बिजनेसमैन है वो तो सिर्फ और सिर्फ बिजनेस कहाँ करेगा, सिर्फ और सिर्फ बिजनेस कहाँ होगा भाई? तो only business in a particular state, only business in a particular state. और ये एक तरह से क्या होगा, तो जो बिजनेसमैन होंगे या फिर ट्रेड के लिए क्या होगा, नुकसान हो जाएगा। क्लियर ना? अब आते हैं यहाँ पर। तो ये चीज करने के बाद अब क्या हुआ, अठारह सौ पंद्रह की बात कर रहे हैं, new conservatism after eighteen fifteen. What is conservatism? Conservatism क्या होता है? बिल्कुल ट्रेड not developed, सही बोले हो आप। What is conservatism? What is conservatism? Conservatism क्या है भाई?
कंजर्वेटिव जैसे अमेरिका में आप देखोगे वहां पर भी रिपब्लिक और कंजर्वेटिव्स दो पार्टी है। ये कंजर्वेटिज्म क्या है? देखो कंजर्वेटिज्म का मतलब, कंजर्वेटिव आप नाम सुने होंगे, कंजर्वेटिव का मतलब होता है वैसे लोग जो पुराने सोच के होते हैं। बिल्कुल बहुत अच्छा प्रियांशु, जो पुराने सोच के होते हैं उसको कंजर्वेटिव कहते हैं। मतलब वो चाहते हैं चेंजेस हो तो हो, बहुत धीरे धीरे हो, एकदम से सडन चेंजेस नहीं होना चाहिए। और जो भी पुराना ट्रेडिशन चलता आ रहा है, बिल्कुल जो भी पुराना थॉट है, जो भी पुराना कंडीशन, उस चीज को फॉलो करना चाहते हैं। They all are called conservatism. तो कहता क्या है ना कि जब नेपोलियन जब तक था तब तक तो बहुत कुछ चेंजेज हुआ, पर जैसे ही नेपोलियन हटा या नेपोलियन के हारने के बाद फिर से वहां पर कंजर्वेटिज्म जो है डेवलप होना शुरू हो गया। अभी तक जो चेंजेज आ रहा था नेपोलियन था उस समय तक, है ना। अब यहाँ पर क्या हो गया तो कहता है end of Napoleon rule, eighteen fifteen में नेपोलियन का रूल क्या हो गया, खत्म हो गया। बिल्कुल नैरो माइंडेड होता है कंजर्वेटिज्म। इसके साथ क्या हो गया, कैसे रूल खत्म हुआ नेपोलियन का, तो पर्सिया, रसिया, ब्रिटेन और ऑस्ट्रिया, ये चार देश नाम याद रखिएगा, ये चार देश आपसे पूछा जाएगा, Persia, Russia, Britain and Austria, चारों देश मिलकर एक साथ नेपोलियन पर अटैक किया। Napoleon in the sense France पर अटैक किया। और अटैक करने के पीछे एक बहुत बड़ा कारण था, नेपोलियन का सपना था पूरे यूरोप पर कब्जा करना। पूरे यूरोप पर कब्जा करना, इसका मतलब है कि पर्सिया, रसिया, ब्रिटेन, ऑस्ट्रिया सब पर कब्जा करना। और ये सारे देश डरे हुए थे नेपोलियन से, और इसी का नतीजा था कि ये सारे मिलकर एक कमेटी बनाए और चारों के चारों मिलकर नेपोलियन पर क्या किया, अटैक किया। क्लियर ना? अब चार लोग जब अटैक किया तो हंड्रेड परसेंट नेपोलियन की हार होनी थी। और नेपोलियन का जैसे ही हार हुआ उसके साथ ही वहां पर क्या क्या चेंजेज आना शुरू हो गया, तो कहता after the end of Napoleon conservatism many things come back again in France. बहुत कुछ जो पुराना था, या शॉर्ट फॉर्म परब, है ना, बहुत कुछ जो पुराना चीज था, बहुत कुछ जो पुराना था वो फिर से वापस आ गया। जैसे कि प्रिजर्व, प्रिजर्व का मतलब पुराना चीज फिर से वापस आना। प्रिजर्व का मतलब क्या हो गया, फिर से वापस आना। जैसे कि मोनार्की, पहले भी मोनार्की था, बाद में भी मोनार्की आया। इसके साथ चर्च राइट्स, पहले भी आप देखे थे कि चर्च का बहुत स्पेशल अधिकार दिया जाता था, जो भी लोग चर्च में काम करते थे वो क्लर्क क्लर्जिकल कहलाते थे, है ना। बिल्कुल बॉर्बन डायनेस्टी जो आपका शुरुआत में था। सोशल हायरार्की, सोशल हायरार्की का मतलब है कि सोसाइटी में कोई ऊपर, कोई उसके नीचे, कोई उसके नीचे, कोई इसके नीचे आएगा। और ऑटोक्रेसी, है ना। इसके अलावा नो क्रिटिसिज्म एंड डिसएग्रीमेंट, No criticism and disagreement, मतलब जो भी रूल कर रहा है उसको आप किसी भी तरीके से क्रिटिसाइज नहीं कर सकते हो और उनके साथ किसी भी तरीके से असहमति नहीं ला सकते हो। और last one is the censorship. यहाँ तक क्लियर है बच्चा? एक छोटा सा मैं एग्जांपल देता हूँ। हमारे यहाँ सुप्रीम कोर्ट है, हमारे यहाँ क्या है? सुप्रीम कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट का आप किसी भी तरीके से क्रिटिसिज्म नहीं कर सकते हो। अगर आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले का क्रिटिसिज्म करते हो, इसका मतलब है कि आपके ऊपर जो है किसी न किसी तरीके से केस को क्या कर दिया जाएगा, डाल दिया जाएगा। पहला चीज, आप सुप्रीम कोर्ट जो भी फैसला देता है उस फैसले के साथ आप डिसएग्रीमेंट नहीं कर सकते हो, है ना। पर वो सुप्रीम कोर्ट है और यहाँ पर गवर्नमेंट है, दोनों में फर्क है। कोर्ट जो है नॉर्मल पब्लिक लाइफ से जुड़ा हुआ नहीं होता है, पर government is completely related to public life. इसीलिए ये न्यू कंजर्वेटिज्म जो था एटीन फिफ्टीन के बाद वहाँ के लोगों के लिए फिर से क्या हो गया, कड़वा होना शुरू हो गया। ये जो मैं नोट्स बताया हूँ बनाया हूँ बच्चा, ये नोट्स वाकई में बहुत अच्छा नोट्स है। मेरे को खुद अच्छा लग रहा है इस नोट्स में, क्योंकि हर चीज़ बिल्कुल तरीके के साथ लिखा है, इसलिए आप नोट्स के साथ ज़रूर पढ़िएगा। मैं इसका व्हाट्सएप में आपका जो भी होगा इसका भेज दूंगा व्हाट्सएप पे, ठीक है ना। अब आते हैं इसके बाद फिर क्या हुआ। तो देखो, जब भी किसी बड़े लीडर की हार होती है, जब भी किसी बड़े लीडर की हार होती है तो हार होने के साथ बहुत कुछ उसके ऊपर लाद दिया जाता है। जैसे कि एक आप नाम सुने होंगे बरसाए की संधि, ट्रीटी ऑफ बरसाए। बताना क्या था treaty of Versailles? Treaty of Versailles क्या था भाई? ट्रीटी ऑफ बरसाए, जल्दी से ये सब पता होना चाहिए। किसी को आता है ट्रीटी ऑफ बरसाए? नहीं पता। To call और German reservoir. Treaty of Versailles signed between Germany, between Germany and, सिर्फ जर्मनी लिखो, चलो ठीक है, आप लोग लाइन पे हो। तो सही मायने में ट्रीटी ऑफ बरसाए जो है जर्मनी और बाकी दुनिया के साथ किया गया था। सही मायने में treaty of Versailles is the humiliation of Germany, है ना। उसी तरह से ट्रीटी ऑफ वियना था। जब नेपोलियन हारा तो नेपोलियन के हारने के बाद नेपोलियन या फिर फ्रांस को ह्यूमिलिएट किया गया। और क्या, कैसे कैसे, तो बाकी जो देश थे उन देश ने नेपोलियन के साथ या फिर फ्रांस के साथ एक ट्रीटी किया इन एटीन फिफ्टीन।
जिसका नाम दिया गया ट्रीटी ऑफ वियना। इसके साथ क्या था, तो Bourbon dynasty was restored to power in France. ये करने के पीछे का कारण क्या था कि बॉर्बन डायनेस्टी जो था ना, बिल्कुल जो बॉर्बन डायनेस्टी था that favour the other countries of Europe, तो बाकी देश को जब फेवर करता था इसलिए वो लोग बॉर्बन डायनेस्टी को क्या किया, फिर से रिस्टोर करवा दिया। दूसरा चीज क्या किया, a series of states created on the French boundary of preventing French expansion in future. बहुत बड़ा चीज इन्होंने देखा क्या था कि फ्रांस बहुत छोटी छोटा सा देश और नेपोलियन के कारण एक्सपैंड करना शुरू कर दिया था। तो उन्होंने किया क्या कि फ्रांस का जो बाउंड्री था उस बाउंड्री के ऊपर जो है अलग अलग देश है जो बसाना शुरू कर दिया। अलग अलग देश बसाने के पीछे का कारण सिर्फ और सिर्फ यही था कि फ्रांस का टेरिटरी फ्यूचर में फर्दर आगे की तरफ नहीं बढ़ सके, है ना, एकदम फिक्स्ड हो जाए कि फ्रांस का टेरिटरी यहीं तक है। वही बता रहा हूँ, ट्रीटी ऑफ वियना ही बता रहा हूँ। नेपोलियन के हारने के बाद फ्रांस और बाकी एलाई, एलाई में कौन कौन आ गया भाई, तो अभी एक बच्चा बताया था परब, पर्सिया, रसिया, ब्रिटेन और ऑस्ट्रिया, ये चार देश मिलकर एक ट्रीटी किए जो हुआ था वियना में इन एटीन फिफ्टीन। उस ट्रीटी के अकॉर्डिंगली बॉर्बन डायनेस्टी जो फ्रांस में पहले था उसको फिर से रिस्टोर कर दिया गया। दूसरा चीज कि फ्रांस के बाउंड्री के ऊपर फ्रांस के बाउंड्री के ऊपर छोटे छोटे नए देश बना दिए गए। एक्चुअल में वो देश बनाने के पीछे का कारण था फ्रांस के बाउंड्री को बाउंड करना कि फर्दर वो फ्यूचर में आगे एक्सपैंड ना हो सके। इसके अनुसार और क्या क्या किया गया, तो जो पर्सिया था, अब ये चार देश जब लड़े थे तो पर्सिया क्या किया, तो उसका वेस्टर्न जो टेरिटरी था, जो वेस्ट एरिया में था, उसको पर्सिया अपने अंदर में मिला लिया, है ना। जो वेस्टर्न टेरिटरी था वो पर्सिया ले लिया। जो नॉर्थ था, जो नॉर्थ इटली था जिसपे फ्रांस कब्जा किया था, क्यों सर, क्या क्यों सर, क्यों सर, किसका जवाब चाहिए उज्जवल, किस चीज का क्वेश्चन का जवाब, क्वेश्चन पूरा लिखेंगे तब मैं समझूंगा। क्यों क्यों सर, मैं कैसे समझूंगा आप क्या लिख रहे हो। पर्सिया क्या किया, आप कहते हो कि, कि अगर इसकी बात करो पर्सिया क्यों लिया, तो क्यों लिया, इसके पीछे का कारण यही है कि अगर देश जीतेगा तो टेरिटरी पर कब्जा करेगा, है ना। सब इंडिया के जैसा नहीं होता कि हम जीत कर भी अपना टेरिटरीज किसी को दे देते हैं। जैसे कि नाइनटीन सेवेंटी टू में नाइनटीन सेवेंटी बॉर्बन डायनेस्टी फिर से वापस क्यों लाया गया, तो फिर से वापस लाने के पीछे का कारण था बच्चा कि बॉर्बन डायनेस्टी बाकी सारे कंट्री को फेवर करती थी, ये जितने कंट्री है ना, इन सबको फेवर करती थी। तो इसीलिए बॉर्बन फिर से ले आया कि अगर बॉर्बन होगा तो मेरा फ्रेंड होगा, हम लोग को फेवर करेगा, बिना टेंशन का फ्रांस पर एक तरह से उनका कब्जा रहेगा, है ना। इसीलिए डायनेस्टी को रिस्टोर किया गया। जैसे कि एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूँ, नेपाल। नेपाल में एक ओली सरकार है, तो चाइना चाहता था ना कि ओली नेपाल के प्रधानमंत्री रहें, और ओली को प्रधानमंत्री बनाने के लिए एड़ी चोटी एक कर दिया था ना। ऐसा इसलिए कि ओली जो था वो चाइना को फेवर करता था, इसीलिए वो चाहता था कि ओली वहाँ के प्राइम मिनिस्टर बने रहे। उसी तरह से बॉर्बन डायनेस्टी उन सारे देशों को फेवर करता था, हाँ ओली <laughs> है ना। तो यहाँ पर भी आप ध्यान रखिएगा कि ऑस्ट्रिया क्या कर लिया, नॉर्थ इटली पर कंट्रोल कर लिया, और रसिया जो है पूरा पोलैंड को अपने अंदर में मिला लिया, पोलैंड को। और German confederate was left untouched, बाकी जो जर्मन एरिया था उसको कंप्लीटली छोड़ दिया गया, उस पर किसी ने कोई कब्जा नहीं किया। अब यहाँ पर मेन इंटेंशन, ठीक है ना, कहता है main intention was to restore the monarchies that had been overthrown by Napoleon. कहता है कि नेपोलियन को बाहर करने के लिए मोनार्की को क्या किया गया, रिस्टोर किया गया। तो बॉर्बन डायनेस्टी तो आपको पता है ना, बॉर्बन डायनेस्टी क्या था, पोलैंड देश का नाम है बच्चा, पोलैंड यूरोप का एक देश है, यूरोप का एक देश का नाम है पोलैंड, ठीक है ना। तो बॉर्बन बॉर्बन डायनेस्टी क्या था, तो the period that began when Napoleon one abdicated, the Bourbon monarch were restored to the throne. The first restoration occurred, जब शुरुआत में था तब बॉर्बन डायनेस्टी वहां पर रूल करती थी, और नेपोलियन के हटने के बाद लुइस एटीन जो है वहां का फिर से क्या बन गया, किंग बन गया। ये याद रखना, लुइस एटीन, दस पाँच पंद्रह तीन अठारह, ठीक है ना, ये फिर से वहां का क्या बन गया, मोनार्क बन गया। यहां तक सभी को क्लियर है, यहां तक सभी बच्चों का क्लियर हो गया। फिर हम लोग चलेंगे रिवोल्यूशनरी, वियना ट्रीटी हम लोग का हो गया। जो बच्चे नए जुड़े होंगे, क्लास टेंथ का हम लोग कर रहे हैं फर्स्ट चैप्टर हिस्ट्री। नोट्स आपको व्हाट्सएप पे मिलेगा, व्हाट्सएप ज्वाइन करने के लिए लिंक में दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में लिंक, जहां से आप व्हाट्सएप ज्वाइन कर सकते हो, वहां पर आपको नोट्स मिल जाएगा। सर सर ये पॉइंट बुक में नहीं था। कौन सा पॉइंट बच्चा? बुक में देखो होता क्या है ना कि NCERT में पॉइंट बनाना पड़ता है, ठीक है ना, ये पॉइंट बनाना पड़ता है। NCERT में बहुत कुछ मिसिंग होता है जो आपको रेफरेंस में मिलेगा, ठीक है ना। चलिए अब यहां से आगे चलते हैं हम लोग, the revolutionaries.
Juma Mandal, if you have a doubt please ask, that must be related to chapter. इधर उधर का डाउट मत पूछिएगा, ठीक है ना। कुछ NCERT में बच्चा कंप्लीटली नहीं दिया होता है, आप एक्स्ट्रा के लिए आप इसको जान सकते हो, इसलिए मैंने इसको अलग से लिख दिया है। ये आपका NCERT में नहीं मिलेगा, अलग से लिखा है मैंने, एक्स्ट्रा के लिए आपको ये चीज़ पता होना चाहिए। Yes I am a bad teacher बच्चा, आप मेरे को गुड बना दो। ये पूछना क्या था भाई, but you are a very good student, ठीक है ना, आप बहुत अच्छे स्टूडेंट हो। चलिए आगे चलें। अब रिवोल्यूशनरीज की बात कर रहे हैं, है ना। तो एक commitment to oppose monarchical form. अब यहां पर देखो मोनार्की वापस फिर से आ चुका था। मोनार्की, जुमा मंडल की बात कर रहे हैं, उन्होंने मेरे को आ, मेरे बारे में कुछ लिखा है, मैंने मेरे बारे में लिखा है कि I am a bad teacher, तो मैंने भी उनके बारे में लिख दिया है कि you are a very good student, आप बहुत अच्छे स्टूडेंट हो, इसी तरह से पढ़ते रहिए। ये दुनिया रंग बिरंगी है, तभी तो यहाँ मज़ा आता है, यहाँ तरह तरह के लोग मिलेंगे, कभी मुर्गे में आदमी नज़र आएगा, कभी आदमी में मुर्गा नज़र आएगा, ठीक है ना। तो इसीलिए सिर्फ इंजॉय करना है, टेंशन नहीं लेना आप लोगों को, पढ़ते रहो, बस ये सोच कर पढ़ना है कि आगे जो होगा सो अच्छा होगा, बस ये सोच कर पढ़ना आपको, ठीक है ना, कि जो होगा अच्छा होगा। और जितना मेहनत आप करोगे, अरे वो मैटर नहीं करता बच्चा किसी के अच्छा, अगर मैं मेहनत कर रहा हूँ तो मेहनत कभी बेकार नहीं जाता, है ना। कर्म करते रहो, फल की चिंता मत करो, कर्म करते रहो, फल की चिंता मत करो, कर्म का फल अपने आप आप तक पहुंच जाएगा, दुनिया चाहे आपके बारे में कुछ कह दे। चलिए आगे चलें। अब यहां पर क्या हो गया कि मोनार्की फिर से रिस्टोर हो गया, कहां पर, फ्रांस में। पर अभी भी जो मिडिल क्लास लोग थे, जो पहले से जो करते आ रहे थे, ये इसके बारे में मैं बात कर रहा हूं, है ना, ये मिडिल क्लास, इसकी बात, लिबरल नेशनलिज्म की बात कर रहा हूं, ठीक है ना, ये लिबरल नेशनलिज्म की बात कर रहा हूं। ये लोग अभी भी फ्रांस में थे, ये लोग अभी भी फ्रांस में थे। ये अलग बात है कि वहां पर सिचुएशन बदल गया, नेपोलियन की हार हुई, पर इनके विचार में किसी तरह का कोई चेंजेज नहीं आया। गुड इवनिंग, अरे वाह, thank you अंकित, और आपका भी तहसीन परवीन welcome है, मेरे साथ जुड़े रहिए। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आप लोगों की उम्मीद को नहीं तोड़ूं।
कोई बात नहीं जुमा मंडल, ये आपका विचार था आपने बोला, जो मेरा विचार था वो मैंने बोला। चलिए आगे चलें। तो the revolutionaries की बात मैं कर रहा था, मोनार्किकल की बात कर रहे थे ना, तो ये मोनार्क फिर से रिस्टोर हो गया, और जिसके लिए जो मिडिल क्लास जो लोग थे वो लड़ रहे थे या बदलाव चाहते थे ना, वो फिर से क्या हो गया, एक सोसाइटी फॉर्म किया। और ये ध्यान रखना, आपसे पूछा जाएगा सीक्रेट सोसाइटी क्या है। कोई बात नहीं बच्चा, कोई बात नहीं, ये पूछा जाएगा कि सीक्रेट सोसाइटी क्या है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा। आपसे ये जरूरी नहीं है कि आपसे पूछेगा रिवोल्यूशनरीज क्या है, आपसे पूछा जाएगा सीक्रेट सोसाइटी क्या है। तो आप क्या कहोगे, सीक्रेट सोसाइटी जो थे वहाँ के मिडिल क्लास या फिर जो कंजर्वेटिज्म से हैप्पी नहीं थे, खुश नहीं थे, उन्होंने एक सोसाइटी बनाया था, उसी सोसाइटी को कहते हैं सीक्रेट सोसाइटीज या फिर the revolutionaries. आपसे ये भी पूछा जाएगा, आपसे ये भी पूछा जाएगा कि जो रिवोल्यूशनरीज थे या फिर जो सीक्रेट सोसाइटी बनाया गया था उसका एम क्या था। आपसे ये भी पूछा जाएगा कि जो सीक्रेट सोसाइटी बनाया गया था उसका एम क्या था। तो आप याद रखिएगा एम क्या था। पहला aim spread idea of nationalism, ये पहला नेशनलिज्म के आइडिया को क्या करना, स्प्रेड करना, पूरा स्प्रेड करना। और नेशनलिज्म तो आपको मैंने बता ही दिया था, जिसमें आपका एक प्रॉपर थीम हो, एक फॉक हो, एक लोगों का एक जैसा विचार हो, एक लैंग्वेज हो, एक जैसा कल्चर हो, that is nationalism. दूसरा क्या था aim, that is oppose monarchy. Monarchy को मोनार्की को क्या करना, अपोज करना। तो मोनार्की पहले से ये लोग अपोज कर रहे थे और अभी भी मोनार्की को इन्होंने क्या किया, अपोज करना शुरू कर दिया। तीसरा, wanted freedom and end autocracy. ये फ्रीडम को चाहते थे। किससे फ्रीडम? तो बॉर्बन डायनेस्टी फिर से रिस्टोर हो गया था, और बॉर्बन डायनेस्टी सही मायने में वो फ्रांस के लिए काम नहीं कर रहा था, वो सिर्फ और सिर्फ अपने लिए और बाकी जो चार देश थे ना उनके लिए काम कर रहा था। फ्रांस को उससे कोई बेनिफिट नहीं था। और तीसरा, nation state idea applied like common language and culture. यहां तक ठीक है ना। जो सीक्रेट सोसाइटी था या फिर जो रिवोल्यूशनरीज था, रिवोल्यूशनरीज ही एक्सप्लेन कर रहा हूं भाई कि मिडिल क्लास के लोग, मिडिल क्लास के लोग जो फ्रांस के मोनार्की से खुश नहीं थे, उन्होंने आपस में मिलकर एक सोसाइटी या कह लें कमेटी फॉर्म किया। उस कमेटी को सीक्रेट सोसाइटी या फिर रिवोल्यूशनरीज के नाम से जानते हैं। और उस रिवोल्यूशनरीज का मोटो था, एम था, वो एम था spread idea of nationalism, Oppose monarchy, wanted freedom and in autocracy, और नेशन स्टेट का फॉर्मेशन करना। कनकलता गुड इवनिंग। तो ये सब आइडिया था, ये सब एम था किसका, रिवॉल्यूशनरीज का। आपको ये याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। सेक्रेट सोसाइटी, सेक्रेट सोसाइटी आपसे हमेशा पूछा जाता है, इसलिए इसको याद रखना आपको कि सेक्रेट सोसाइटी क्या था। जो लोग नए लोग जुड़े हो बच्चा, इसके डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप का लिंक दिया हुआ है, वहां पर आप ज्वाइन कर लेना। ये नोट्स मैं वहां पर आपके लिए भेज दूंगा। अब आते हैं यहाँ पर Giuseppe Mazzini. Giuseppe Mazzini secret society के मेंबर ही थे, ठीक है ना। और इनके बारे में अगर देखो, यही है गुसिपी मैजिनी, ये स्कॉलर थे, और स्कॉलर चाहे जो भी हो, बिल्कुल रिवॉल्यूशनरीज वही लोग थे जो वहां पर चेंजेस चाहते थे। और इनका जन्म हुआ था जिनोवा में in eighteen hundred seven. He was the member of secret society, founded Young Italy. ये भी ध्यान रखना, यंग इटली। आप गुसिपी मैजिनी के बारे में जब भी बात करी जाएगी तो इनका इनके द्वारा जो फाउंड किया गया था उसके बारे में जरूर कहा जाएगा Young Italy and Young Europe. Young Italy का फॉर्मेशन कहाँ किया था? इन मार्सेलीज, और यंग europe का फॉर्मेशन किया था बर्न में। और believed in the unification of Italy into republic. और इनका एक, sir can I pay? Yes you can pay भाई, ये आपकी इच्छा है। Shivam shorts good evening. तो ये आपका क्या हो गया, बिलीव्ड इन the unification. क्योंकि देखो उस समय का अगर europe की बात करें ना, तो europe कंप्लीटली क्या था, डिस्ट्रीब्यूटेड था, बटा हुआ था। तो इनका भी एक सपना था। देखो फ्रांस से इन्होंने क्या देखा था कि आइडिया का हमेशा क्या होता था, एक जगह से आइडिया दूसरे जगह ट्रांसमिशन होता था, ट्रांसपोर्ट होता था। तो इन्होंने भी अपना एक आइडिया लगाया था कि मेरे को भी एक ऐसा इटली बनाना है जो पूरी तरह से यूनाइट हो, नेशनलिज्म हो, इटली का अपना एक कॉमन कल्चर हो, कॉमन लैंग्वेज हो, और रिपब्लिक के तरह इटली को भी जाना जाए, है ना। तो यहाँ तक आपको गुसिपी मैजिनी के बारे में समझ में आ गया होगा। क्लियर? क्लियर है यहाँ तक? बहुत ध्यान रखते हो अंकित राज, बहुत thanks यार, बहुत ध्यान रखते हो आप मेरा। बिल्कुल आप आ, आप लोग जितने भी बच्चे मेरे से जुड़े हुए हो उन लोगों को मैं कैसे भूलूंगा।
Young Italy, young Italy का मतलब क्या है ना, यंग इटली देखो नॉर्मली क्या होता है ना कि अगर आपको कहीं भी चेंजेस लाना है, कहीं भी अगर आपको चेंजेस लाना है तो आप बूढ़ा लोगों को साथ में लाकर चेंज नहीं ना कर सकते हो। अगर मान लो मेरे को हिंदुस्तान में चेंजेस लाना है तो मैं ओल्ड पीपल को अपने कमेटी में या ग्रुप में लाकर चेंज ला सकता हूँ क्या? इम्पॉसिबल। इसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, यंग लोगों को अपने अंदर जोड़ना पड़ेगा, अपने साथ जोड़ना पड़ेगा। और इन्होंने कमेटी का नाम दिया था, जो ग्रुप बनाया था ना, जो जो ग्रुप बनाया गया था ना, उस ग्रुप का नाम ही था यंग इटली। इन्होंने एक सोसाइटी जो बनाया उस सोसाइटी का नाम था यंग इटली। और इसमें जरूरी नहीं था कि सिर्फ यंग लोग ही जुड़ेंगे, पर प्रमोट करने के लिए उन्होंने यंग इटली इसका नाम दे दिया, ठीक है ना। बिल्कुल बिल्कुल सही, बहुत अच्छा अंकित, बहुत ज़्यादा प्रमोट किया, मैक्सिमम लोग अंकित के थ्रू मेरे से जुड़े हैं, ठीक है ना। तो यहाँ तक क्लियर हो गया ना। तो इसी तरह से यंग इटली मतलब इटली के यूनिफिकेशन के लिए उन्होंने यंग इटली बनाया था, क्योंकि रिवॉल्यूशन कोई दो चार आठ दस आदमी नहीं कर सकता, एक पूरा का पूरा ग्रुप करता है, एक बहुत बड़ा सोसाइटी करता है, दो चार दस लोगों से कहीं चेंजेस नहीं आ सकता। तो इन्होंने इसीलिए सोसाइटी बनाया था, ठीक है ना। यहाँ तक क्लियर है। अब हम लोग चलेंगे the age of revolutions, that is eighteen thirty to eighteen forty eight. Age of revolution, that is, can you give me Jhuma, what is Jhuma? अब आते हैं कि ये जो रिवॉल्यूशन जो हो रहा था या जो होगा, इसकी जरूरत क्या थी। फिर से क्वेश्चन यहाँ पर दिमाग में आता है कि जो बिल्कुल कोई बात नहीं झूमा, कोई बात नहीं भाई, मैं किसी भी बच्चे के किसी भी तरह के गलत व्यवहार को याद नहीं रखता, क्योंकि मैं जिस प्लेटफॉर्म पे आप लोग के साथ काम कर रहा हूँ that is open platform. यहाँ रोज नए लोग आ सकते हैं, रोज नए नए तरह के लोग आ सकते हैं जिनके विचारधारा अलग अलग हो सकता है। अगर मैं हर किसी के विचार को पकड़ कर रखूंगा तो मैं पढ़ा ही नहीं पाऊंगा, ठीक है ना। तो इसके लिए परेशान नहीं होना है, कोई बात नहीं। तो वाई रिवॉल्यूशन, कूल डाउन, कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि मैं ही जब टेंशन नहीं ले रहा हूं तो आप क्यों ले रहे हो। वाई रिवॉल्यूशन, बात यहीं पर आ गई। तो क्या दो कारण से रिवॉल्यूशन हो रहा था, क्या क्या? तो पहला था लिबरलिज्म, ठीक है ना, और दूसरा था nationalism by middle class people. ये दो कारण था जो रिवॉल्यूशन को प्रमोट कर रहा था, ठीक है ना। क्योंकि इसके बाद आपका रिवॉल्यूशन होता है, और ये रिवॉल्यूशन कब होता है? एटीन थर्टी में, ये ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट।
आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में, वेरी इंपॉर्टेंट, आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। अठारह सौ तीस में दो रिवॉल्यूशन होता है। First one is the called July revolution, first one is the called July revolution और second one called Greek revolution. ठीक है ना, एक हो गया जुलाई रिवॉल्यूशन और दूसरा हो गया ग्रीक रिवॉल्यूशन। अब जुलाई रिवॉल्यूशन के बारे में आप समझ लीजिए। जुलाई रिवॉल्यूशन रिवॉल्यूशन कहाँ होता है? फ्रांस में होता है। क्यों होता है और इसमें क्या होता है, यहाँ पर पॉइंट लिखा हुआ है कि बॉर्बन किंग वर ओवरथ्रोन, बॉर्बन जो डायनेस्टी था कंप्लीटली खत्म कर दिया गया, जिसका उसके बाद कौन हुआ तो लुइस फिलिप जो था उसका हेड बन गया। बॉर्बन डायनेस्टी खत्म होने के बाद लुइस फिलिप को क्या कर दिया गया, वहां का वहां का क्या कर दिया गया, हेड बना दिया गया। क्लियर ना? मैं बात कर रहा हूं जुलाई रिवॉल्यूशन की। जुलाई रिवॉल्यूशन में फ्रांस के अंदर जो बॉर्बन था, बॉर्बन कब आया था तो अठारह सौ पंद्रह में आया था ना, अठारह सौ पंद्रह में आया था। अठारह सौ तीस में बॉर्बन किंग को क्या कर दिया गया, ओवरथ्रोन कर दिया गया। My name is Mahesh Tiwari. और और लुइस फिलिप को फ्रांस का हेड बना दिया गया। इसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की को सेटअप कर दिया गया। यहां पर ध्यान दीजिएगा, कॉन्स्टिट्यूशन आ गया। अब मैं पहले ही आपको बता दिया भाई, मैं थोड़ा स्पीड में समझाऊंगा तो बचा रह जाएगा, इतना जल्दीबाजी क्या है, रहना यहीं पे है और अभी एग्जाम नहीं है, तो इस चीज़ को समझने के लिए अगर स्पीड में करूंगा तो राजधानी बनकर निकल जाऊंगा। आप एक काम कर सकते हो, ऑफलाइन वीडियो देख सकते हो, स्पीड में देख लेना। दूसरी चीज़ क्या हो गया कि कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का मतलब क्या हुआ, तो जो भी राजा बनेगा या जो भी वहाँ का हेड होगा, that work according is working according the constitution, कुछ उल्टा पुल्टा दाएं बाएं नहीं करेगा। और इसके साथ साथ revolution started in Brussels, Brussels में रिवॉल्यूशन स्टार्ट हो गया। ब्रसेल्स कहाँ है भाई, Where is Brussels? Brussels कहाँ है, कौन बताएगा? ब्रसेल्स में आप लोग को पढ़ाया था शायद सिविक्स में। अच्छा, नाइनटीन से एग्जाम है, मेंटी होगा कल भाई, मेंटी कल होगा चैप्टर खत्म होने के बाद। मेंटी कल होगा, अगर आज चैप्टर खत्म हो जाएगा तो मेंटी कल होगा, लगता नहीं है कि आज खत्म होगा।
ठीक है ना, चैप्टर खत्म होने के बाद मेंटी। तो ब्रसेल्स कहाँ है? वेरी गुड दिव्यांशु, ब्रसेल्स आपका बेल्जियम में है, बेल्जियम का कैपिटल है, बहुत अच्छा। अब इसके बाद आता है ग्रीक रिवॉल्यूशन, ठीक है ना। ये दोनों रिवॉल्यूशन याद रखना, जुलाई रिवॉल्यूशन के नाम से आपसे पूछा ही जाएगा, जुलाई रिवॉल्यूशन के नाम से आपसे पूछा जाएगा। And the second one is the Greek revolution. ये कब स्टार्ट हुआ था? तो अठारह सौ इक्कीस में स्टार्ट हुआ था, और स्टार्ट तो अठारह सौ इक्कीस में हुआ था, पर अठारह सौ बत्तीस में जाकर ये क्या हो गया, अपने एम को अचीव किया और एक ट्रीटी फॉर्म किया, that is called treaty of Constantinople. इसका नाम क्या दिया गया? Treaty of Constantinople. और यहां पर इसी के साथ आपका it Greek को क्या मिल गया, ऑटोमैन एम्पायर के साथ रिश्ता इनका टूट गया, है ना, फ्रीडम फ्रॉम ऑटोमैन एम्पायर। किसके बाद? That is after the Greek revolution. और ऑटोमैन एम्पायर जो था फिफ्टींथ सेंचुरी से फिफ्टींथ सेंचुरी से ग्रीक के ऊपर, ग्रीस के ऊपर कब्जा किया हुआ था, है ना। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है अठारह सौ तीस में क्या हुआ, Belgium broke away from the United Kingdoms of the Netherland, और Greece which had been a part of Ottoman Empire since the fifteenth century struggle for independence, और ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल इन अठारह सौ बत्तीस हुआ, और ग्रीस क्या बन गया, ग्रीस क्या बन गया, ग्रीस बन गया इंडिपेंडेंट नेशन। चलिए अब यहाँ क्या आ गया, यहाँ तक सबका क्लियर है बच्चा, आप सभी लोगों का यहाँ तक क्लियर है, एवरीथिंग is clear? क्योंकि देखो आपके दिमाग में एक जरूर इमेज बनना चाहिए हर एक चीज का, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप आप समझोगे तभी ऑब्जेक्टिव का एक आंसर दे सकते हो। Everything is clear. चलिए नेक्स्ट, रोमांटिसिज्म मीन्स, रोमांटिसिज्म आना शुरू हो गया। ये आपका जुलाई रिवॉल्यूशन आपका अठारह सौ तीस, देखो अठारह सौ तीस में ही हम जुलाई रिवॉल्यूशन पढ़ेंगे, ठीक है ना, अठारह सौ तीस में। देखो ये रिवॉल्यूशन तो बहुत पहले से चल रहा था, पर जब लास्ट जो हुआ ना, जब लास्ट जिस समय इन्होंने अपना एम अचीव किया, that is called July revolution. चल तो बहुत पहले से रहा था ये, और अठारह सौ तीस इसका ईयर देना है, ठीक है ना, कब देना है, अठारह सौ तीस। अब रोमांटिसिज्म, तो रोमांस, रोमांस से रोमांटिसिज्म बना।
ठीक है ना। जिसको जहां डाउट हो पूछ लेना है, बस ये ध्यान रखना है that must be related to chapter. तो रोमांस, देखो रोमांस जैसे ही हम बात बोलते हैं ना तो एकदम से आप क्या क्या सोचना शुरू कर देते हो, रोमांस, अच्छा। ठीक उसी तरह से अगर आप फीमेल कैरेक्टर को रखते हो तो that is modern time romance, ठीक है ना। पर अगर आप अपने देश के प्रति सेम चीज रखते हो तो that is a different, that is a देशभक्ति, है ना। तो यहाँ पर रोमांटिसिज्म जो आ रहा था ना, टाइम है every day at eight P M, romanticism जो था ना वो देश के साथ था, देश के प्रति थी। और उनके मन में एक चीज था कि ऐसा कुछ हो जिसको गाने के बाद आपके अंदर या फिर वहाँ के लोगों के अंदर एक नए तरह का फीलिंग्स आना शुरू हो जाए। भाई आप लोग को जो डाउट है पूछ लीजिए, आप लोग सिर्फ लिखेंगे I have a doubt, doubt है तो पूछिए। और ये क्या था, तो एक फोक डांस होना चाहिए। ये फोक डांस जैसे कि एक देश को रिप्रेजेंट करे, जैसे आप देखते होंगे ना अलग अलग स्टेट का, हिंदुस्तान के अंदर ही, हिंदुस्तान के अंदर ही आप देखोगे हर स्टेट का अलग अलग डांस है ना, हर स्टेट का अलग अलग डांस आपको मिलेगा। और वो डांस जो है ना उस पर्टिकुलर स्टेट को क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। उस स्टेट को पर्टिकुलरली क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। और हर स्टेट का एक पर्टिकुलर सॉन्ग भी हो सकता है। राजस्थानी जाओ तो राजस्थानी अलग होगा, महाराष्ट्र जाओ वहाँ अलग होगा, इसके अलावा गुजरात जाओ वहाँ अलग हो जाएगा, बंगाल जाओ वहाँ अलग होगा, बिहार जाओ वहाँ अलग होगा, यूपी जाओ अलग होगा। हर देश हर स्टेट का अलग अलग है ना। और आइडिया गिवन बाय, ये जो रोमांटिसिज्म का आइडिया था इसको कौन दिया भाई, तो जोहान गॉटफ्राइड, है ना, जोहान गॉटफ्राइड। ये आइडिया रोमांटिसिज्म क्यों लाया गया था, तो नेशनलिज्म को प्रमोट करने के लिए, कि किसी ना किसी तरीके से नेशनलिज्म, नेशनल फिल्म को फिल्म को प्रमोट किया जाए। और इसके लिए उन्होंने क्या किया, ये आइडिया इंट्रोड्यूस करना शुरू किया। और कौन किया, name is Johann Gottfried. अब इसमें क्या था भाई इस आइडिया में, तो इस आइडिया में क्या था कि जो नेशनलिस्ट का सेंटिमेंट था उसको प्रमोट किया गया, है ना। इसके अलावा साइंस को कहता है criticise the glorification of reason and science and focused instead of emotions, institution and mystical feelings. कहा क्या सर आज ये कंप्लीट हो जाएगा?
क्या चीज़ का रिप्लाई करना है भाई, क्या चीज़ का रिप्लाई करना आप पूछ लीजिएगा। आज अगर पॉसिबल होगा, अगर हो जाएगा तो बहुत अच्छा, देखते हैं, कोशिश करते हैं। तो इन्होंने किया क्या कि साइंस डेवलपमेंट तो ठीक है, पर साइंस डेवलपमेंट के साथ इन्होंने किया क्या कि फीलिंग्स को क्या किया जाए, है ना, and science and focused instead of emotions, mystical and feeling. इन्होंने क्या किया ना कि इमोशन को क्या करना शुरू कर दिया, प्रमोट करना शुरू कर दिया। जैसे ही इमोशन को प्रमोट करना शुरू करेगा, जैसे ही इमोशन को प्रमोट करना शुरू करेगा, ऑटोमेटिकली इसके अंदर क्या आ जाएगा, ऑटोमेटिकली यहाँ पर नेशनल फीलिंग्स जो है लोगों के दिल में प्रमोट होना शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिएगा, German philosopher Johann Gottfried Herder try to discover culture among common people through folk songs, folk poetry and folk dance. इन्होंने किया क्या, कुछ ऐसा ऐसा काम किया जिससे कि लोग एक दूसरे से क्या कर सके, जुड़ सके एक दूसरे के साथ। जैसे कि आप कहते हो ना कि एक इंडियन अगर अमेरिका जाता है तो एक इंडियन दूसरे इंडियन के साथ क्या होता है, जुड़ जाता है ना। एक इंडियन दूसरे इंडियन के साथ क्या होता है, जुड़ जाता है। किस, क्योंकि उनका अपना एक कॉमन कल्चर, एक कॉमन लैंग्वेज होता है ना। तो सेम चीज यहाँ पर जर्मन फिलोसफर जोहान गॉटफ्राइड भी कर रहे थे। उन्होंने क्या किया था कि ऐसा कुछ कोशिश किया जैसे कॉमन पीपल में फोक सॉन्ग्स हो, फोक पोएट्री हो, फोक डांस हो, जिसके थ्रू एक आदमी जो है दूसरे के साथ क्या हो जाए, जुड़ जाए, है ना। तो एक फीलिंग के साथ जुड़ जाए, है ना। अब यहाँ के बाद चेंजेज आना शुरू हो गया। यहां तक सबका क्लियर है क्या? यहां तक सबका क्लियर है? चलिए अब इसके बाद इसके बाद फ्रांस के अंदर जो है ना एकदम से ट्रेजेडी आना शुरू हो गया। What is tragedy भाई? तो that is hunger, hardship and popular revolt. Hunger तो पता ही है, भूखमरी। हार्डशिप का मतलब कठिन समय है। अब कठिन समय क्या आएगा भाई? तो लोगों के पास खाने की कमी हो जाएगी, पैसे की कमी हो जाएगी, काम की कमी हो जाएगी, लोग भूखे रहने शुरू कर देंगे। That is hardship. और ये जो हार्डशिप आया, ये जो हंगर आया, इसके पीछे भी किसका काम था? तो कुछ यूरोपियन कंट्री का काम था, कुछ यूरोपियन कंट्री का काम था। कौन सा भाई?
तो क्या कौन सा काम? तो पहला चीज कि यूरोप में कुछ ऐसे देश थे जैसे कि ब्रिटेन, वहां पर आपका इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन स्टार्ट हो गया, है ना, वहां पर इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन स्टार्ट हो गया, ठीक है ना। अब इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन मतलब सब काम अगर मशीन से होगा। बच्चा जिनको समझ में नहीं आया बाद में एक बार फिर से वीडियो देख लेना, जब तक आप पुराना वाला नहीं देखोगे फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट में आपको अजीब लगेगा, ठीक है ना। तो सेकंड पार्ट देखने के लिए है जो पहले फर्स्ट पार्ट देख लेना, ऑफलाइन मोड में आप देख लेना, ठीक है ना। फिर भी समझ में नहीं आए तो फिर से आपको पूछ लेना है, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या आते हैं, ब्रिटेन के अंदर आपका इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन होना शुरू हो गया। ब्रिटेन के अंदर इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन होना शुरू हो गया। अब इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन जहाँ शुरू होगा तो हंड्रेड परसेंट वहाँ एम्प्लॉयमेंट की कमी होगी, क्योंकि सारा काम मशीन से होगा। अगर मशीन से काम होगा तो जो नॉर्मल पीपल है, जो नॉर्मल वर्कर है, जो नॉर्मल वर्कर है वो नॉर्मल वर्कर है जो क्यों काम करेगा, है ना। दूसरा चीज, a large number of people in France were unemployed. France के अंदर बहुत से ऐसे लोग थे, लार्ज नंबर ऑफ पीपल, वो अनएम्प्लॉयड हो गए, मतलब उनके पास काम नहीं था। इसके अलावा in most country there were more seekers of job, और यूरोप के मैक्सिमम जो कंट्री थे वहां पर जॉब ढूंढने वाले ज़्यादा थे ज़्यादा थे और जॉब की कमी हो गई थी। इसके अलावा पॉपुलेशन है जो एकदम से बढ़ना शुरू हो गया था, बहुत सारा पॉपुलेशन उधर की तरफ शिफ्ट होना शुरू हो गया जहां पर काम की उम्मीद थी, है ना। जिसका नतीजा क्या हो गया कि उस शहर में स्लम्स का फॉर्मेशन होना शुरू हो गया। सुपर चैट दो, भाई आपकी इच्छा आप करते हो, बहुत खुशी की बात है, पढ़ लेते हैं उसके बाद उस सब के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर क्या हो गया, तो स्लम्स का फॉर्मेशन, अभी आप देखते हो कि दिल्ली मुंबई में स्लम है कि नहीं है। वो स्लम वहाँ के लोकल पीपल द्वारा नहीं बनाया गया, वो स्लम वैसे लोगों के द्वारा बनाया गया जो गरीब थे, जो दूसरे जगह से शिफ्ट होकर दिल्ली गए और वहाँ पर उनके पास रहने की कमी थी। कहीं छोटे से एरिया में जाकर वो धीरे धीरे क्या करना शुरू कर दिए, वहाँ पर काम करना शुरू कर दिए, अपना घर बनाना शुरू कर दिए। और जो फूड था, फूड का प्राइस एकदम से रेज होना शुरू हो गया। ये फ्रांस के लिए बहुत डिफिकल्ट टाइम था, very very difficult time, hunger, hardship and the popular revolt. अब इसमें हुआ क्या क्या एक्चुअली, ये तो आप समझ गए ना कि ये होने के पीछे का कारण क्या था। तो ये सब होने के पीछे का कारण था industrial revolution that is in that is in Britain. अब अठारह सौ अड़तालीस में होता क्या है, कहता है the population of Paris came out to the roads and Louis Philippe was forced to flee and National Assembly proclaimed a republic. बहुत बड़ा चेंज है। वहां के लोग जब परेशान हो गए, वहां के लोगों को अब लगा कि अब वो भूखे मरेंगे, तो क्या किया, वहां के जो कॉमन पीपल थे वो रोड पर निकलना शुरू कर दिए। और उस समय आपको मैं बताया था ना कि लुइस फिलिप को राजा बनाया था जुलाई रिवॉल्यूशन के बाद। जुलाई रिवॉल्यूशन के बाद लुइस फिलिप जो थे वहां के हेड बने थे। अब लुइस फिलिप को वहां के लोगों के द्वारा क्या कर दिया गया, हटा दिया गया। तो जुलाई रिवॉल्यूशन कब हुआ था, अठारह सौ तीस में हुआ था। और अठारह सौ तीस से लेकर अठारह सौ अड़तालीस तक कौन रहा वहां का हेड, लुइस फिलिप रहा। और ये लुइस फिलिप क्या किया, यहाँ पर अठारह सौ अड़तालीस में वहां के लोगों ने उनको हटा दिया और किया क्या, वहां एक नेशनल असेंबली का फॉर्मेशन किया और इसके साथ साथ रिपब्लिक का फॉर्मेशन। रिपब्लिक तो पता है ना आप लोग को, एक कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग जब काम करना शुरू कर देता है कोई देश, that is called republic. तो यहाँ पर आपका नेशनल असेंबली, अगर आपसे पूछा जाए लुइस फिलिप, तो eighteen thirty after the July revolution to eighteen forty eight. इसके अलावा अठारह सौ पैंतालीस में और क्या होता है कि वहां के जो छोटे मोटे जो कॉन्ट्रैक्टर थे, उन्होंने क्या किया था ना कि लेबर लोगों से काम तो लेता था, लेबर लोगों से काम लेता था और उसके बाद उनको पैसा नहीं देता था। इनफैक्ट कई बार ऐसा होता था कि काम के लिए ज़्यादा लोगों को बुलाने लगा और पैसा कम कम देना शुरू कर दिया। तो वहाँ के जो बेबर्स थे, बेबर्स का मतलब क्या होता है, छोटे मोटे काम करने वाले लोग जो फैक्ट्री में काम करते हैं, उन्होंने क्या किया कि इन कॉन्ट्रैक्टर के अगेंस्ट में रिवॉल्ट शुरू कर दिया। अब ये जितने भी, क्योंकि ये बेबर्स बहुत लार्ज नंबर में थे, जो बेबर्स थे they are in large number, और सबसे बड़ी बात ये भूखे थे, गरीब थे, मतलब इनके लिए पैसा कोई मैटर नहीं करता था, इनको बस किसी तरह से काम मिल जाए, पैसा मिल जाए और भरपेट खाना मिल जाए। तो कहते हैं ना, मरता क्या नहीं करता, बस यही स्थिति इनकी थी। इन्होंने किया क्या कि कॉन्ट्रैक्टर को निकाल निकाल कर मारना शुरू कर दिए। तो romantic imagination and national feelings already आपको मैंने बता दिया था कि रोमांटिक आ, क्या था एक्चुअल में। तो रोमांटिक का मतलब अपने देश के प्रति अंदर के फीलिंग से जुड़ जाना है ना। तो फटाफट हम लोग थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, इसके बारे में आपको बताया था। जर्मन फिलोसफर जोहान गॉटफ्राइड जो थे, उन्होंने कल्चर अमोंग the people जो है, इन्होंने क्या किया, डेवलप करने की कोशिश करी थी जर्मनी के अंदर, है ना। जर्मनी के अंदर अलग अलग कल्चर, अलग अलग चीज डेवलप करने की उन्होंने क्या कर रही थी, कोशिश करी थी, जिससे कि जर्मनी का यूनिफिकेशन हो सके। जर्मनी दुनिया का बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। नॉर्मली जर्मनी दो पार्ट में बटा हुआ था, ईस्ट एंड वेस्ट, और दोनों पार्ट में भयंकर लड़ाई था। लेकिन कहते हैं ना, समय के साथ हर पाप धुल जाते हैं, समय के साथ हर गलती है जो माफ़ हो जाती है। बस वही चीज़ जर्मनी के लोगों के बीच आया। दोनों जर्मनी के लोग अपने आप को क्या मानने लगे, एक जैसा मानना शुरू कर दिया। और एक समय ऐसा आया जब जर्मनी के बीच का जो बाउंड्री था उस बाउंड्री को तोड़कर पूरा जर्मनी एक कर दिया गया। तो इतिहास में यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी बहुत मैटर करता है। जब दोनों जर्मनी एक मिल गया था और तब से जर्मनी जो है फिर से दोबारा शक्तिशाली हो गया। तो यहाँ पर hunger, hardship and popular revolt के बारे में मैंने आपको बताया था कि ये क्यों हुआ था भाई, एक ये क्यों हुआ था, तो इसके होने के पीछे भी कारण था, और कारण यही था कि ये जो आपका हंगर, हार्डशिप और ये जो हुआ था that is because of industrial revolution. Industrial revolution कहाँ हुआ था? तो industrial revolution in Europe, Britain, most probably आप ब्रिटेन का नाम ले सकते हो। ब्रिटेन में आपका इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ था जिसके कारण ये चेंजेज आया था। ब्रिटेन में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ जिसके कारण ये चेंजेज हुआ। लेबर लोगों को काम करने का आ, मिलना बंद हो गया, जितना उन लोगों को मिलना चाहिए था काम वो मिलना बंद हो गया, जिसके कारण हंगर जनरेट हो गया, जिसके कारण लोगों में भुखमरी स्टार्ट हो गया, लोग परेशान होने लगे, और इसी का नतीजा था रिवोल्ट होना। और आज जो है आपका अगर देखें तो अठारह सौ अड़तालीस और अठारह सौ पैंतालीस में आपका रिवोल्ट हुआ था। अठारह सौ अड़तालीस में जो आपका रिवोल्ट हुआ था वो लुइस फिलिप जो है वो आपका जो फ्रांस का हेड था उसको हटा दिया गया था। और लुइस फिलिप कौन था भाई? Who was Louis Philippe? Who was Louis Philippe? Louis Philippe कौन था? क्या बात है, कोई तो बताइए। Who was Louis Philippe? Ruler after treaty of Vienna. बहुत अच्छा प्रियांशु, किंग ऑफ फ्रांस भी बोल दिया। प्रियांशु का बहुत बिल्कुल सटीक जवाब है बच्चा, ruler after treaty of Vienna. जब भी आप आंसर दीजिए तो परफेक्ट आंसर दीजिए जिसमें कि किसी तरह का कोई कमी ना रहे। अठारह सौ Five में क्या हुआ था, तो Weavers in Silesia led to revolt against contractor. जो वेवर्स थे, जो काम करने वाले लोग थे, उन्होंने क्या किया, कॉन्ट्रैक्टर के अगेंस्ट में क्या कर दिया गया, क्या कर दिया, रिवोल्ट स्टार्ट कर दिया। और कॉन्ट्रैक्टर के अगेंस्ट में रिवोल्ट स्टार्ट करने के पीछे का मेन कारण क्या था, तो मेन कारण यही था कि उन लोग को काम नहीं मिल रहा था, उन लोग को काम चाहिए था, है ना, जिसके कारण उन, उन्होंने क्या कर दिया, कॉन्ट्रैक्टर को निकाल निकाल कर मारना शुरू कर दिया। ये आपका चेंजेज आना शुरू हो गया कब, इन एटीन फोर्टी फाइव। अब आगे आते हैं एटीन फोर्टी एट के बाद, यहां तक आप लोग समझ गए होंगे। एटीन फोर्टी एट कहता है the revolution of the liberals. Eighteen forty eight में revolution of the liberals, liberals कौन थे ये हम लोगों को पता था कि लिबरल्स कौन थे। तो कहता है revolution led by middle class people. जो वहाँ के मिडिल क्लास पीपल थे उन्होंने क्या किया, रिवॉल्यूशन को लीड किया। वो क्या चाहते थे, तो एक नेशन स्टेट को बनाना चाहते थे। जो मिडिल क्लास लोग थे वो क्या चाहते थे, एक मिडिल क्लास जो मिडिल क्लास जो लोग थे एक नेशन स्टेट बनाना चाहते थे। नेशन स्टेट बनाने के अलावा और क्या था, तो एक पार्लियामेंट्री प्रिंसिपल हो, जैसे हिंदुस्तान के अंदर कैसे आपका पार्लियामेंट्री प्रिंसिपल, एग्जैक्टली उसी तरह से फ्रांस के अंदर भी पार्लियामेंट्री प्रिंसिपल हो। और इसमें आपका freedom of press, that is important, press का फ्रीडम होना चाहिए था। और अभी तक जितने भी रूलर फ्रांस में आए उनका सबसे पहला मोटो था फ्रीडम ऑफ प्रेस को ख़त्म कर देना। सबसे पहला मोटो किस चीज़ को ख़त्म करना था, फ्रीडम ऑफ प्रेस को ख़त्म कर देना। तो अठारह सौ अड़तालीस के बाद जो मिडिल क्लास लोग थे उन्होंने जो रिवॉल्यूशन किया उनका मोटो क्या क्या हो गया, तो एक तो नेशन स्टेट का फॉर्मेशन करना, दूसरा क्या हो गया तो पार्लियामेंट्री प्रिंसिपल का फॉर्मेशन करना, मतलब आम लोग जो हैं पार्लियामेंट के साथ जुड़ सके। तीसरी बात क्या हो गई, तो freedom of press, that is very important. आप खुद सोच लीजिए कि जिस समय अगर फ्रीडम ऑफ प्रेस को ख़त्म कर दिया जाए किसी भी देश में, तो समझिए कि उस देश का जो भी दिक्कत है या आम आदमी का जो भी आवाज़ है वो कभी भी दुनिया के सामने नहीं आएगा। जैसे चाइना, चाइना नॉर्थ कोरिया, जहाँ पर फ्रीडम ऑफ प्रेस नहीं है, चाइना नॉर्थ कोरिया में आपका फ्रीडम ऑफ प्रेस नहीं है, इसका नतीजा क्या है कि चाइना के अंदर किसी भी तरह के जो चेंजेस होता है वो लोगों के सामने नहीं आ पाता है। नॉर्थ कोरिया के अंदर किसी भी तरह का जो चेंजेस होता है वो हम लोगों के सामने नहीं आ पाता है ना। तो सबसे पहला काम होता है जो भी आपका मोनार्क होता है वो प्रेस के फ्रीडम को खत्म करना चाहता है ना। अदर साइड क्या हो गया, ये तो चल ही रहा, सॉरी, ये तो चल ही रहा था, पर इसके अलावा बाकी दुनिया में भी कुछ और चल रहा था। कहाँ पर? जर्मनी में। ये चीज आपका कहाँ चल रहा था? फ्रांस में चल रहा था ना। ये चीज आपका फ्रांस में चल रहा था, पर इसके अलावा बाकी के कुछ और भी यूरोपियन कंट्री थे जहां पर कुछ और भी चल रहा था। फ्रीडम ऑफ प्रेस का मतलब, अच्छा देखो फ्रीडम ऑफ प्रेस क्या आता है ना, प्रेस का मतलब समझिए मीडिया। तो उस समय मीडिया इतना ज़्यादा डेवलप नहीं था बेशक, पर मीडिया प्रिंट मीडिया तो था ना उस समय। प्रिंट मीडिया मतलब पेपर तो छपता था। तो आज पेपर में मीडिया वाला जो चाहता है छापता है कि नहीं छापता, अगर उसके पास प्रूफ है तो, चाहे वो कोई नेता हो, कोई प्रधानमंत्री हो या फिर कोई मिनिस्टर ही क्यों ना हो, अगर मीडिया का मन है तो उस खबर को छापेगा, अगर ये खबर पक्की है तो, है ना। तो ये फ्रीडम ऑफ प्रेस हो गया। अगर मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूँ, नरेंद्र मोदी यहाँ पर काम कर रहे हैं ना, अगर मान लीजिए कि नरेंद्र मोदी है जो मीडिया का फ्रीडम को ख़त्म कर दें, तो मीडिया को फ्रीडम को ख़त्म कर दें तो मीडिया वो खबर नहीं छाप सकती है जो नरेंद्र मोदी अगर करते हैं। अगर गलत भी काम करते हैं ना, तो मीडिया हमेशा यही कहे कि बहुत अच्छा काम, बहुत अच्छा काम, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। एग्जाम्पल के लिए आप जी न्यूज़ और इंडिया टीवी कुछ ऐसे चैनल है, अगर आप सुनते हो ना तो उसमें कभी भी आपको रूलिंग पार्टी का बुराई नहीं मिलेगा। नरेंद्र मोदी, हम ये नहीं कर रहे हैं कि नरेंद्र मोदी गलत है, पर कभी भी आपको नरेंद्र मोदी के अपोज में कुछ नहीं बोला जाएगा। वही आप एन डी टी वी अगर आप सुनोगे तो कभी नरेंद्र मोदी के फेवर में नहीं बोला जाएगा। तो this is the freedom of press, जिसको जो मन है उसके अकॉर्डिंग खबर चला रहा है। पर ये चीज़ आपका फ्रांस में नहीं था, और यही कॉमन पीपल जो मिडिल क्लास पीपल थे वो इसको चाहते थे कि प्रेस का फ्रीडम होना चाहिए, जिससे कि देश के अंदर जो कुछ भी हो रहा है, योगेश सिंपी हेलो, देश के अंदर फ्रांस के अंदर जो कुछ भी हो रहा है वो सब लोगों को पता चल सके। This is the freedom of press, clear ना। अब मैंने बात करी कि फ्रांस में तो ये चीज़ चल रहा था, पर इसके अलावा अदर भी यूरोपियन कंट्री में बहुत कुछ चल रहा था, और वो यूरोपियन कंट्री था जर्मनी। जर्मनी भी अपने आप को जो है रिवोल्ट करना चाहता था, अपने अंदर चेंजेस करना चाहता था, यूनिफिकेशन करना चाहता था, और इसके लिए वहां भी आम आदमी के अधिकार को, आवाज को क्या किया जा रहा था, बुलंद किया जा रहा था। तो क्या हुआ क्या उसके लिए, तो other side German region political association were conducted. What is political association, कोई बताएगा क्या? What is political association? What is political association? Political association क्या है?
संगठन, संगठन, हाँ संगठन ठीक है, meeting of leaders for revolution, चलो ठीक है। पॉलिटिकल एसोसिएशन का मतलब छोटा सा एग्जांपल बता देता हूं। आप देखोगे क्या कि एक तरफ इंडिया में बी जे पी है और दूसरे तरफ एक दो नहीं, कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस, शिवसेना, आर जे डी, सपा, एस पी और कौन कौन सा दुनिया भर का पार्टी है, ये सारे पार्टी एक साथ मिल गए। इसी को कहते हैं पॉलिटिकल एसोसिएशन। जब बहुत सारे छोटे छोटे पार्टी जब एक साथ, आम जनता पार्टी, आम जनता पार्टी नहीं भाई, आम पार्टी, ए जे पी नहीं है, टी एम सी, बिल्कुल टी एम सी, तृणमूल कांग्रेस पार्टी, बिल्कुल सही बोले। तो ये जितने भी आपके पार्टी हैं, ये सारे के सारे पार्टी एक साथ, छोटे छोटे पार्टी हैं जिनका एग्जिस्टेंस खत्म होता जा रहा है, वैसे पार्टी एक साथ जुड़ गए। This is called political association, इसी को कहते हैं पॉलिटिकल एसोसिएशन। तो वहां पर एक तो जो मेन पार्टी थी वो तो रूल कर रही थी, बाकी जितने भी छोटे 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 पार्टी थे वो सारे के सारे पार्टी एक साथ क्या हो गए, जुड़ गए और जुड़कर एक एसोसिएशन का फॉर्मेशन किया। इसका नतीजा क्या हुआ, तो जो मिडिल क्लास थे उन्होंने क्या किया कि जो पॉलिटिकल एसोसिएशन जो किया, उस पॉलिटिकल एसोसिएशन का नाम दिया गया ऑल जर्मन नेशनल पार्टी। और वहां के जो मिडिल क्लास थे इसी ऑल जर्मन नेशनल पार्टी को क्या किया, प्रमोट किया। वहां के कोलिशन गवर्नमेंट, बिल्कुल महागठबंधन, हाँ, तो वहां के जो मिडिल क्लास जो लोग थे, जो प्रोफेशनल्स थे, उन्होंने क्या किया, ऑल जर्मन नेशनल पार्टी को क्या किया, प्रमोट किया। नतीजा क्या हो गया कि all national all German national party चुनाव जीत गई। ऑल जर्मन नेशनल पार्टी जो है वो चुनाव जीत गई। पर फिर हुआ क्या, तो कहता क्या है कि अठारह मई अठारह सौ अड़तालीस को आठ सौ इकतीस मेंबर्स वर इलेक्टेड, मतलब वो कंप्लीटली मान के चलिए कि उन्होंने मेजोरिटी फाइंड कर लिया। कौन? All German National Party. Parliament became dominated by middle class. Parliament क्या हो गया, मिडिल क्लास के थ्रू डोमिनेट किया जाने लगा, क्योंकि ऑल जर्मन नेशनल पार्टी जीत गई। और ऑल जर्मन नेशनल पार्टी जो थी वो किसके प्रमोट कर रही, कौन प्रमोट कर रहा था इसको, मिडिल क्लास। इसका मतलब है कि पार्लियामेंट के अंदर मिडिल क्लास का क्या हो गया, डोमिनेशन हो गया। पार्लियामेंट के अंदर मिडिल क्लास का क्या हो गया, डोमिनेशन हो गया। पर फिर भी पर फिर भी मिडिल क्लास का पार्टी बनने के बावजूद भी they failed to fulfil the demand of workers and artisans. उसके बावजूद भी eight thirty one people why was why elected। बच्चा एट थर्टी वन है, वहाँ और भी सीट थे, जैसे कि मान लो हमारे यहाँ लोकसभा का मान लो फाइव फोर्टी फाइव या फाइव फोर्टी थ्री सीट्स है, फाइव फोर्टी फाइव है, तो इसमें टू सेवेंटी थ्री मेजोरिटी के लिए चाहिए। और मान लो अगर कोई तीन सौ पाँच सीट लेकर आया तो तीन सौ पाँच सीट इलेक्टेड हुआ ना। उसी तरह से मेजोरिटी में इन्होंने एट थर्टी वन सीट को क्या कर लिया, जीत गया, इसलिए बोला गया eight thirty one members were elected, है ना। जितना भी सीट था उनमें से एट थर्टी वन सीट कौन जीता, तो ऑल जर्मन नेशनल पार्टी जीता। पर फिर भी मेजोरिटी में आने के बावजूद भी मेजोरिटी में आने के बावजूद भी they failed to fulfil the demand of the workers and artisans. वो डिमांड पूरा नहीं कर सकते। होता क्या है ना कई बार कि हम जो है किसी भी पार्टी से, किसी भी रूलिंग पार्टी से जिसको वोट देते हैं ना, उससे बहुत ज़्यादा हम लोग अपेक्षा रखते हैं। अपेक्षा का मतलब क्या होता है, उम्मीद रखना, है ना, कि ये पार्टी आएगी तो मेरा ज़िंदगी रातें रात क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। मेरे घर में अगर कुछ नहीं है तो बहुत कुछ आ जाएगा, दरवाजे पर कार लग जाएगा, ये हो जाएगा, आगे पीछे पुलिस वाले दौड़ना शुरू कर देंगे, ऐसा हम उम्मीद रखना शुरू कर देते हैं। बस यही चीज़ यहाँ पर हो गया। जो वर्कर्स थे, जो आर्टिसियंस थे, उनके क्या लगा कि जैसे ही ऑल जर्मन नेशनल पार्टी बनेगी एकदम से उनका रात रात में उनका स्थिति बदल जाएगा, पर ऐसा नहीं हुआ। और नतीजा क्या हुआ कि जिस उम्मीद के साथ, जिस होप के साथ ऑल जर्मन नेशनल पार्टी जो है सत्ता पर बैठी थी, वो होप पूरा नहीं हुआ। और नतीजा क्या हुआ, नतीजा यही हुआ कि जो होना था, finally government has dissolved. Government क्या हो गई, डिजॉल्व हो गई। डॉक्टर मिंटू मलिक welcome है आपका। और कौन नए लोग आए भाई, क्लियर ना? तो जो नए लोग जुड़े हो बच्चा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। नोट्स के लिए आप व्हाट्सएप या टेलीग्राम जिस पे आप ज्वाइन करना चाहते हो ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उस पर आपको नोट्स मिल जाएगा। आज का नोट्स कल की डेट में मिलेगा, है ना। अब यहाँ क्या हो गया, फाइनली गवर्नमेंट हैज डिजॉल्व्ड, मतलब कि अगर फुलफिल नहीं किया तो देखो कैसे होता है। आ, अटल बिहारी वाजपेयी को आप लोग जानते होंगे, अटल बिहारी वाजपेयी हमारे बहुत अच्छे प्रधानमंत्री थे, बेशक आज नहीं है। पहली बार जब इनकी सरकार बनी थी तो ओनली फॉर थर्टीन डेज। पहली बार जब B J P just become N F had not in, बिल्कुल ओनली थर्टीन डेज। और दूसरी बार जब इनकी गवर्नमेंट बनी तो ओनली थर्टीन मंथ्स।
ठीक है ना। अब यहाँ पर ये जो तेरह दिन की जो सरकार बनी या फिर थर्टीन मंथ्स की जो सरकार बनी, that is the coalition government. ये कैसी सरकार थी भाई? Coalition government. छोटी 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 बहुत सारी, नहीं बिल्कुल जर्मनी डेमोक्रेटिक नहीं था भाई, जर्मनी डेमोक्रेटिक नहीं था, पर रिपब्लिक जरूर था और लोग वहां के मिडिल क्लास चाहते थे। जैसे चाइना में भी चुनाव होता है, चाइना में भी चुनाव होता है, पर China is not democratic country. और इसी चीज को, इसी चीज का डिमांड करने के लिए जर्मनी में ये चीज चल रहा था, इसी चीज के डिमांड के लिए जर्मनी में चेंजेस चल रहा था। तो ये कोalition गवर्नमेंट में छोटी छोटी जो पार्टियां थी, अगर ये कहीं कि अगर मेरा डिमांड पूरा नहीं करोगे तो अपना हम सपोर्ट वापस ले लेंगे, बस यही चीज़ यहाँ पर भी हो गया। बाकी जो मेंबर्स थे उन्होंने क्या कर दिया, रिजाइन कर दिया या फिर अपना सपोर्ट वापस ले लिया। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, बिल्कुल अपना सपोर्ट वापस ले लिया और नतीजा क्या हो गया, गवर्नमेंट हैज डिजॉल्व। कहता है गवर्नमेंट जो है डिजॉल्व हुआ, पर फिर भी but it some changes done, फिर भी कुछ चेंजेज हो चुका था। आप ये समझ गए होंगे कि ऑल जर्मन नेशनल पार्टी वहां पर चुनाव जीती, all national all German national party वहां गवर्नमेंट बनाई। जो गवर्नमेंट बना था वो गवर्नमेंट बेशक काम कर रहा हो, पर जो वहाँ का कॉमन पीपल था, जो लेबर था, जो आर्टिसियन था, उनके डिमांड को पूरा नहीं कर सका। अल्टीमेटली डिमांड पूरा नहीं करने के कारण गवर्नमेंट डिजॉल्व हो गई। और गवर्नमेंट डिजॉल्व होने से पहले फिर भी ये कुछ ऐसा काम कर चुका था जो कि जर्मनी के, जर्मनी कोई बात नहीं स्वप्न सागर, जर्मनी के फेवर में कुछ काम किया गया। और कौन सा था भाई? तो that is serfdom and bonded labour abolished. Bonded labour की मैं बात कर रहा हूं। ये बॉन्डेड लेबर कौन थे भाई? तो वैसे लोग थे जो गरीब थे। बॉन्डेड लेबर कौन थे? तो वैसे लोग जो गरीब थे, जिनके पास अपना जमीन नहीं था, या फिर feudal labour, feudal labour feudal labour भी क्या होता था? तो उसी तरह का बॉन्डेड लेबर के जैसा ही ये काम करता था। मैंने आपको बताया था फ्यूडल लेबर लेबर कहते किसको है। तो इसमें क्या होता था कि दूसरे के खेत में काम करना और उसका लॉयल्टी देता था वो लोग। तो बॉन्डेड लेबर या फिर फ्यूडल लेबर, ये दोनों के दोनों क्या हो गया? प्रशांत सिंह हेलो बच्चा, ये क्या कर दिया गया, जर्मनी के अंदर एबोलिस्ट कर दिया गया, खत्म कर दिया गया। तो ये बहुत बड़ा काम हुआ कि अब आप किसी को बॉन्डेड लेबर नहीं रख सकते हो। दूसरा चीज, granted autonomy to Hungarians. Hungary एक स्टेट था उस समय का, और उन्होंने क्या कर दिया, उनको ऑटोनॉमी दे दिया कि अपना सब काम तुम खुद करो, इसमें जर्मनी किसी तरह से इंटरफेरेंस नहीं करेगा। ये बहुत बड़ा काम था, क्योंकि हंगरी भी अपने आप को क्या करता, बिल्कुल, pay rent for land. Hungary भी क्या चाहता था कि अपना ऑटोनॉमी चाहता था कि यहाँ के लोग हैं तो राजा भी यहीं का हो या फिर शासन भी यहीं का हो। तो इन्होंने क्या किया, जो आपका all national all German national party थी, उन्होंने हंगेरियन को क्या कर दिया, ऑटोनॉमी ग्रांट कर दिया। क्लियर ना? एक और छोटा सा चीज़ मैं बता देता हूँ कि व्हाट्सएप का जो ग्रुप है मैंने ये कर दिया है, आप लोगों के लिए ब्लॉक कर दिया है, क्योंकि नॉर्मली उसमें मैसेज आप करोगे बच्चा ना तो इंपॉर्टेंट मैसेज आपके पास नहीं जा पाएगा, ठीक है ना। इसमें इसलिए आप मैसेज तो नहीं कर सकते हो, पर मेरा मैसेज आप तक जरूर पहुंच जाएगा, क्योंकि that group is not for the common chatting, है ना। इससे इंपॉर्टेंट मैसेज आप तक नहीं पहुंच पाता, इसलिए मैंने उसको क्या कर दिया, आप लोगों के लिए बंद कर दिया। ज़रूरत होगी तो आप पर्सनल मैसेज करके मेरे से सिर्फ एक बार, अननेसेसरली आप मेरे को डिस्टर्ब नहीं करना प्लीज़, क्योंकि मैं खुद कोशिश करूंगा कि मैं आपके लिए हंड्रेड परसेंट अपना दे सकूं। तो यहाँ तक सब कुछ क्लियर है, everything is clear, everything is clear और नॉट? यहाँ तक एवरीथिंग is clear, क्योंकि इसके बाद हम लोग आगे चलने वाले हैं। ऑटोनॉमी, बच्चा ऑटो मतलब तो पता ही आपको, ऑटो मतलब जो अपने आप चले, है ना, और नॉमी का मतलब भी पता है आपको, मतलब ऐसा चीज ऐसा चीज जो खुद से करे, है ना, अपने आप करे, दूसरे के द्वारा थापा ना जाए, दैट थोपा ना जाए, that is called autonomy. Clear ना? क्लियर? ऑटोनॉमी। तो अपना काम खुद कीजिए, जर्मनी का किसी तरह से कोई इंटरफेरेंस नहीं होगा। This is called autonomy. और किसके लिए दिया गया था? हंगेरियंस के लिए दिया गया था। चलिए, जो नए बच्चे आए हो बच्चा, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि जर्मनी की बात अब हम लोग करते हैं ना। तो देखो जर्मनी जर्मनी एक ऐसा देश है, देखो दो देश दुनिया का ऐसा देश है जिनके अंदर बहुत ज़्यादा will power है। दो देश दुनिया में, दो देश ऐसा है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा will power है। First one is the Germany and second one is the Japan. ये दो ऐसे देश हैं जिनके अंदर बहुत ज़्यादा will power है, ये कभी भी पिछड़ा हुआ नहीं रह सकते। शॉर्ट आउट दे दो प्लीज सर। ये शॉर्ट आउट क्या होता है बच्चा, आप मेरे को बताओगे तब तो मैं बोलूँगा। What is sort out? आपका नाम पुकारना है, क्या करना है, मेरे को नहीं आइडिया है भाई इसके बारे में, आप मेरे को समझा दो ये शॉर्ट आउट क्या है। अच्छा आर्यन ओपी, चलो ठीक है।
चलिए आर्यन ओपी मैंने आपका नाम ले लिया है, चलिए अच्छी बात है। चलिए अब जर्मनी की बात करते हैं। तो मैंने आपको क्या बताया कि जर्मनी के अंदर will power बहुत ज़्यादा है, will power बहुत ज़्यादा है, और इसी तरह से जापान के अंदर भी will power है। आप देखो जर्मनी इतना ज़्यादा लड़ाई किया, आप देखो first world war, second world war, उसके बावजूद भी आज जर्मनी का इकोनॉमी जो है पूरे दुनिया में फोर्थ फिफ्थ नंबर पे आता है, है ना, सिक्स नंबर पे आता है शायद, और कंटिन्यूअसली ग्रोथ कर रहा है, कंटिन्यूअसली ग्रोथ कर रहा है, है ना। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि जो देश इतना लड़ाई में उलझा रहा, उसके जापान आप देख लो, इतना first world war, second world war, China war, उसके बावजूद भी जापान आज की डेट में तीसरा चौथा जो है क्या है, इकोनॉमी है, है ना। तो ये जो इकोनॉमी बना that is because of the will power. तो यहाँ पर आते हैं अब लोग जर्मनी के बारे में अब हम लोग सुनते हैं। अब जर्मनी में क्या होना शुरू हो गया, जैसे ही आपका पार्लियामेंट वहां डिजॉल्व हुआ, है ना, तो वहां का जर्मनी के जो लोग थे वो अभी भी क्या चाह रहे थे कि जर्मनी को कंट्रोल करें। पार्लियामेंट डिजॉल्व तो हो गया, अठारह सौ अड़तालीस की बात हो रही है, पर वो जर्मनी को क्या कर रहे थे, कंट्रोल करना चाहते थे on the base of nationality, on the base of nationality. अब यहां पर क्या हो गया, तो यहां पर जर्मनी के अंदर चेंजेस आना शुरू हो गया। जो वहां के जो कॉमन पीपल थे, जो जर्मनी के कॉमन पीपल थे, उन्होंने क्या किया, तो उन्होंने सपोर्ट लेना शुरू कर दिया, किससे, जंकर्स ऑफ पर्सिया से, in the leadership of Otto von Bismarck. Bismarck के बारे में आपसे पूछा जाएगा, बिस्मार्क के बारे में आपसे पूछा जाएगा, ठीक है ना, बिस्मार्क के बारे में आपसे पूछा जाएगा। तो यहां पर क्या हो गया, तो जो जर्मनी के कॉमन पीपल थे उन्होंने क्या किया, रिवोल्ट किया, और इसको सपोर्ट कौन किया, तो Junkers of Prussia. Who is who is Junkers, what is Junkers, और ये किसके लीडरशिप में हुआ, तो that is under the leadership of the Otto von Bismarck. Otto von Bismarck कौन था भाई, तो ऑटो वॉन बिस्मार्क जो था आपका पर्सिया का जनरल था, पर्सिया का जनरल था, ठीक है ना। तो इन्होंने क्या किया, लीडरशिप ऑफ बिस्मार्क के आ, जो कि आपका जर्मनी के अंदर था, ऑटो वॉन बिस्मार्क जो था वो जर्मनी के अंदर था, जर्मनी के अंदर रिवोल्ट हो रहा था, माफ कीजिएगा, जर्मनी के अंदर जो विद्रोह हो रहा था उसका लीडर था ऑटो वॉन बिस्मार्क। जर्मनी के अंदर जो रिवोल्ट हो रहा था बिल्कुल। और उसको कौन सपोर्ट किया? तो जंकर्स ऑफ पर्सिया। तो जंकर्स के बारे में मैंने आपको यहाँ पे लिख दिया है कि जंकर्स वो लोग थे जिनके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन था, जिनके पास बहुत ज़्यादा ज़मीन था, बहुत ज़्यादा। वो लोग क्या थे? जंकर्स। उनके पास बहुत सारा पैसा था। उन्होंने क्या किया? They owned great estate, they were maintained and worked by the peasants with few rights. उन्होंने क्या किया कि वहां के लोगों को सपोर्ट करना शुरू कर दिया। अब इसके बाद क्या हुआ? तो इसके बाद जो है ऑटोवॉन ऑटोवैन बिस्मार्क जो था, पर्सियन आर्मी के सपोर्ट से नेशनल यूनिफिकेशन करना स्टार्ट कर दिया। पर्सियन स्वप्न सागर, सॉर्ट आउट बच्चा जरूरी है क्या? आप लोग बोल रहे हो सॉर्ट आउट देना, सॉर्ट आउट देना। तो यहाँ पर क्या हो गया, जो बच्चे डिसलाइक किए जरा सा बता दीजिएगा क्या कमी रह गई भाई, मैं उसको ठीक कर दूंगा। अगर आप डिसलाइक किए हो तो बताओगे ना कारण, अभी आप बता सकते हो तो बता देना। दो बच्चे ने डिसलाइक किया है। चलिए, तो यहाँ पर क्या हो गया कि नेशनल यूनिफिकेशन होना स्टार्ट हो गया। किसके कंट्रोल में भाई, किसके लीडरशिप में? In the leadership of the, sir पहली बार किसी लाइव में सॉर्ट आउट मिला है। अच्छा अच्छा चलो ठीक है भाई। तो यहां पर ऑटो वॉन बिस्मार्क के लीडरशिप में क्या हो गया, जर्मनी का यूनिफिकेशन होना शुरू हो गया। अब यहां पर क्या होता है कि थ्री बार सात साल के अंदर, सात साल के अंदर तीन लड़ाई होता है और अल्टीमेटली तीन लड़ाई के बाद, अल्टीमेटली तीन लड़ाई के बाद Germany became independent, Germany became independent. और इंडिपेंडेंट होने के बाद डॉग को यहीं पर बार करना, एक जरा सा तो बच्चा थोड़ा सा वेट करना, अगर विंडो ओपन होगा मैं क्लोज कर दूंगा, है ना। तो यहां पर फिर क्या होना शुरू हो गया, तो जैसे ही आपका जर्मनी का जर्मनी इंडिपेंडेंट हुआ, जैसे ही आपका जर्मनी इंडिपेंडेंट हुआ, Kaiser William first of Prussia headed the new German empire. कौन? केसर विलियम फर्स्ट, जो क्या बनाया, शशि बात कर रहा बिल्कुल अब खत्म हो गया भाई, अब कंट्रोल तो उस पर नहीं ना कर सकता, जो मेरे कंट्रोल में हूँ मैं ज़रूर कोशिश करूँगा। तो ये आपका क्या हो गया, केसर विलियम फर्स्ट के लीडरशिप में आपका क्या हो गया, नया जर्मन एम्पायर का फॉर्मेशन हुआ। चलिए अब आगे चलें क्या, अब हम लोग ये आपका जर्मनी था, यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी की बात की है, अब हम इटली की बात करते थे। तो कहता है Italy was divided into seven states. ये ध्यान रखिएगा, इटली कितने स्टेट्स में डिवाइडेड था भाई, सेवन स्टेट्स में डिवाइडेड था। इन सात स्टेट में ओनली सरदानिया, ये ध्यान रखिएगा सरदिनिया, ये नाम आपको याद रखना है, बस थोड़ा सा बचा है, खत्म हो जाएगा, आज हम लोग का खत्म हो जाएगा। ओनली सरदिनिया एक ऐसा लोकेशन था जहां पर आपका इटालियन पीपल के द्वारा या फिर इटली के लोगों के द्वारा रूल किया जाता था। क्लियर ना? इटली उस समय सात स्टेट में डिवाइडेड था, जिसमें से सिर्फ और सिर्फ एक सरदिनिया जो था, वो सरदिनिया आपका क्या था, सरदिनिया जो था आपका इटली के लोगों के द्वारा रूल किया जा रहा था। बाकी जो छह स्टेट थे, बाकी के जो छह स्टेट थे उन पर किसका अधिकार था भाई, तो स्पेन का, ऑस्ट्रिया का और फिर अदर स्टेट्स का अधिकार था। क्लियर ना? सरदिनिया को छोड़कर बाकी जितने भी छह स्टेट थे सबके सबके ऊपर किसका अधिकार था भाई, तो Spain, Austria and other state का। कहता है Italy Italy a unification programme was initiated by but it failed. शुरुआत में आपका क्या हो गया, इटली का यूनिफिकेशन के लिए काम किया गया, पर इनिशियल स्टेट में आपका क्या हो गया, ये फेल्ड हो गया। और बाद में ये भी याद रखना आपको, chief minister Cavour led the movement, यही है चीफ मिनिस्टर केवर, उन्होंने मूवमेंट को लेड किया, किसके हेल्प से, गुसिपी गरीबल्दी, किसके हेल्प से, गुसिपी गरीबल्दी। और अल्टीमेटली क्या हो गया, in eighteen sixty one Victor Emmanuel two proclaimed the king of the united Italy. Unification क्या होता है रेफर हेलो बच्चा, यूनिफिकेशन का मतलब, यूनिफिकेशन का मतलब दो अलग अलग चीज जब यूनिफाई होता है तो दोनों मिलकर एक बन जाता है। This is called unification. मैंने आपको बताया कि इटली सात स्टेट में अलग अलग डिवाइड था, सात स्टेट में अलग अलग डिवाइड था, जिसमें से सिर्फ एक सरदिनिया था, सरदिनिया के ऊपर इटली का रूल था। बाकी जो छह स्टेट थे इस पर ऑस्ट्रिया, स्पेन और अदर स्टेट्स का रूल था।
अदर स्टेट का रूल था, और इन सातों स्टेट को एक करना था। और कौन किया? तो Victor Emmanuel Emmanuel two with the help of the Giuseppe Garibaldi. अब गुसिपी गरिबल्दी कौन थे भाई? Who was Giuseppe Garibaldi? Proclaimed का मतलब क्या होता है, कौन बताएगा बच्चा? प्रोक्लेम्ड का मतलब होता है आ, क्लेम, समझते हो ना आप? क्लेम का मतलब अधिकार जताना, बस क्लेम्ड से मतलब किसी चीज पर अधिकार जाना, मतलब उनको अधिकार दिया गया, that is called proclaimed, है ना। अब हम गुसी गुसिपी गरिबल्दी की बात करें तो he was the Italian general. वो कौन थे? इटली का जनरल थे, पैट्रियोट थे और रिपब्लिकन थे, और उन्होंने इटली के यूनिफिकेशन में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन किया। कौन? गुसिपी गरिबल्दी। जनरल का मतलब वहाँ एक पोस्ट होता है भाई, जनरल। अभी भी हमारे यहाँ जनरल है ना, वो आर्मी में या किसी चीज़ में एक पोस्ट होता है, वहाँ का जो आर्मी होता है उसमें जनरल का एक पोस्ट होता है। I am from Jharkhand, that is Baidyanath Dham Deoghar. अगर आप यहाँ पर आए तो ज़रूर आप मेरे से मिल सकते हो। तो यहाँ तक सभी बच्चों का क्लियर है। अगर आपको अच्छा लगता है तो मैं आपसे उम्मीद भी करता हूँ कि आप अपने दोस्तों को इनवाइट करोगे, चैनल के साथ आप भी जुड़ोगे, वीडियो को लाइक करोगे बच्चा। और मैं ये नहीं कह सकता कि मैं जो पढ़ा रहा हूँ सभी लोगों को अच्छा ही लगे, सबका अपना अपना विचार होता है। चलिए यहाँ तक सभी लोगों का क्लियर। अब नेक्स्ट पे चलते हैं, स्ट्रेंज केस ऑफ ब्रिटेन। देखो ब्रिटेन जो है ना, ये लास्ट टॉपिक हम लोग का होगा, थोड़ा बहुत बचेगा। ब्रिटेन जो है ना, ये शुरुआत से, ब्रिटेन का मतलब इंग्लैंड बोल रहे हैं, ब्रिटेन का मतलब इंग्लैंड की बात मैं कर रहा हूँ। ये शुरुआत से ही बहुत चतुर लोग थे, आपको पता ही है बिल्कुल। I am from near the temple. तो ये क्या हो गया, स्ट्रेंज केस ऑफ ब्रिटेन की बात मैं कर रहा हूँ। इंग्लैंड जो है ना, हिंदुस्तान पर अधिकार आप कहते हो ना ब्रिटेन, तो ब्रिटेन तो ठीक था, Britain in the sense England का अधिकार था हमारे यहाँ, है ना। इंग्लैंड जो देश है ना, बहुत चतुर देश है, बहुत धूर्त देश है, आज भी है। तो स्ट्रेंज केस क्या हुआ, ये देखो, ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन आयरलैंड है, और ये वाला पोर्शन है जो ये आपका स्कॉटलैंड है, और ये वाला पोर्शन आपका इंग्लैंड है। मतलब तीन अलग अलग स्टेट हुआ ना।
क्लियर ना? ये तीन अलग अलग स्टेट हुआ ना, कौन कौन? Scotland, Ireland and England. इन तीनों में सबसे बड़ा कौन था? इंग्लैंड था। अब इन्होंने किया क्या कि in sixteen eighty eight England established as a nation state. England को एक नेशन स्टेट बनाना शुरू कर दिया। नेशन स्टेट के बारे में तो आपको पता ही है। इसके अलावा बच्चा जॉले बरीन के बारे में आपको पढ़ना है, आप पुराना वीडियो मेरा जरूर देखना, उसमें मैं ऑलरेडी आपको डिस्कस कर चुका हूँ। जॉले बरीन के बारे में ऑलरेडी डिस्कस्ड, आप सेकंड लेक्चर में देखना, इसके पहले वाला लेक्चर में शुरुआत से रहोगे। जॉले बरीन एक आ, कमेटी था जिसमें आपके कुछ मेंबर जुड़े हुए थे जो नेशनलिज्म को प्रमोट कर रहे थे, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हो गया, तो English parliament seized power from the monarchy, है ना। इंग्लिश का जो पार्लियामेंट था मोनार्की का पावर को सीज कर दिया और एक्ट ऑफ यूनियन सेवनटीन हंड्रेड सेवन को पास किया गया। और इसके अनुसार क्या किया गया देखना, ये एक्ट ऑफ यूनियन क्या किया, तो formation of United Kingdom of Great Britain. ये तीनों स्टेट को मिलाकर, इन तीनों ये तीनों स्टेट को मिलाकर, इन तीनों स्टेट को मिलाकर एक क्या किया गया, यूनाइटेड किंगडम बनाया गया of Great Britain. In eighteen hundred one Ireland, Ireland नहीं चाहता था कि हम इसके साथ जुड़े, पर उसको फॉर्सिबली ब्रिटेन के अंदर मिला लिया गया और एक नया ब्रिटिश स्टेट फॉर्म हुआ जो कि किसके द्वारा डोमिनेट हो रहा था, तो ओनली डोमिनेटेड बाय इंग्लैंड। किसके द्वारा डोमिनेट हो रहा था? इंग्लैंड। आज की डेट में आपका आयरलैंड का देख लो, आयरलैंड का एग्जिस्टेंस उतना बढ़िया नहीं है जितना कि इंग्लैंड का है ना। इंग्लैंड का क्रिकेट टीम देख लो और आयरलैंड का क्रिकेट टीम देख लो, दोनों में कितना फर्क है। तो इंग्लिश कल्चर के द्वारा आयरलैंड, स्कॉटलैंड दोनों डोमिनेटेड हो गया, पर ग्रेट ब्रिटेन के अंदर आयरलैंड, स्कॉटलैंड और इंग्लैंड तीनों के तीनों देश आते हैं। अब आते हैं यहाँ पर विजुअलाइजिंग the nation. अब यहाँ पर सभी देश क्या चाहते थे? नेशन स्टेट का फॉर्मेशन करना। जितने भी स्टेट थे सबके सब क्या चाह रहे थे? नेशन स्टेट का। और इसके लिए उनको एक आइकॉनिक कैरेक्टर चाहिए होता था। क्या चाहिए होता? Iconic character. और उस आइकॉनिक कैरेक्टर जो था उसका नाम दिया गया एलेगोरी। अगर आपसे पूछा जाए एलेगोरी क्या है तो आपको इस तरह से बताना है कि allegory is the female iconic character. Allegory is the female iconic character. ये फीमेल आइकॉनिक कैरेक्टर क्या था?
पहली बात तो कि ये जो फीमेल आइकॉनिक कैरेक्टर, ये दोनों अलग अलग देश का है, ये फीमेल आइकॉनिक कैरेक्टर कोई सच में रियल नहीं था, that is imagination, that is imagination. इन्होंने किया क्या कि nation were portrayed as female figure, एक देश को फीमेल की तरह दिखाना शुरू कर दिया। जैसे हम लोग भारत माता कहते हैं ना, जिस तरह से हम लोग भारत माता कहते हैं ना, उसी तरह से इन्होंने क्या किया, एक फीमेल स्टेट, फीमेल की तरह फ्रांस को या फिर जर्मनी को दिखाना शुरू कर दिया। मतलब ये कैरेक्टर जो है ना फ्रांस को रिप्रेजेंट करना शुरू कर दिया है ना। उसी तरह से female form that was chosen a person personify the nation did not stand for any particular woman in real life. ये पर्सोनिफाई करना शुरू कर दिया। और इसका नाम क्या था भाई, तो ये नाम याद रखिएगा, आपसे पूछा जाता है एक नंबर में। जो फ्रांस का एलेगोरी थी, allegory, her name was Marianne. France की जो एलेगोरी थी उनका नाम क्या था, मैरियनी। और जो जर्मनी की एलेगोरी थी, हर नेम वाज जर्मेनिया। तो ये आपका हो गई जर्मेनिया, जर्मेनिया है ना। और ये आपका क्या, हर नेम वाज मैरियनी। ये फ्रांस को रिप्रेजेंट कर रही थी और ये जर्मनी को। तो इन्होंने क्या किया, एक तरह से आइकॉनिक सिंबल रिप्रेजेंट किया। क्या किया, आइकॉनिक सिंबल बनाया और उस आइकॉनिक सिंबल को एक देश के साथ जोड़ दिया। किस लिए? Only for the nationalism, nationalism को प्रमोट करने के लिए। क्लियर है ना? डेली लाइव होता है आठ बजे, बिल्कुल विवेक चौबे, डेली लाइव होता है आठ बजे बच्चा, आठ बजे आप आकर जुड़ सकते हो। आजू भाई is live. Om Prakash ऐसा काम मत करो भाई जिससे डिस्टर्बेंस हो। अब आते हैं nationalism and imperialism, this one is the last topic of today. उसके बाद हम लोग का आज का टॉपिक खत्म हो जाएगा और चैप्टर भी खत्म हो जाएगा। ओम प्रकाश ऐसा काम मत करो बच्चा जिससे आपका कैरेक्टर दिखे। अगर आप पढ़ने आए हो तो डिस्टर्ब मत करो। ऐसा काम न कीजिए जिससे पीड़ा होए और उनको पीड़ा दे के आप उन पीड़ा होए, ऐसा काम ही क्यों करते हो? नाम आपका इतना अच्छा ओम प्रकाश और काम इस तरह का अंधेरा वाला। चलिए, nationalism and imperialism, what is imperialism, कोई बताएगा क्या? What is imperialism? Nationalism तो आप समझ गए, इंपेरियलिज्म क्या है?
Fast जल्दी कीजिए, लास्ट टॉपिक बचा बिल्कुल छोटा सा, बाल्कन स्टेट के बारे में हम लोग पढ़ेंगे और ये आपका आज का चैप्टर खत्म। What is imperialism, rule of monarchy. चलो ठीक है, रूल ऑफ मोनार्की भी ठीक है, पर फिर भी इंपीरियलिज्म का मतलब क्या होता है ना कि जब एक देश दूसरे देश पर कंट्रोल करता है, जब एक देश दूसरे देश पे कंट्रोल करता है ना, तो उसको कहते हैं imperialism. My basics are big, Ankur Goyal, what to do. कुछ नहीं बच्चा, रेगुलर स्टडी कीजिए, चैनल के साथ जुड़े रहिए, बिल्कुल कॉलोनियल चैनल के साथ जुड़े रहना है। कल आपका हम लोग इसका ऑब्जेक्टिव करेंगे, परसों एक नया चैप्टर शुरू करेंगे। हर दिन आप लाइव आओगे तो हंड्रेड परसेंट आपका बेसिक्स क्लियर हो जाएगा, क्योंकि मैं सारे क्लास में बिल्कुल बेसिक्स से ही शुरुआत करता हूँ, एग्जैक्टली बेसिक्स। तो नेशनलिज्म कहता क्या है, बाल्कन्स कंप्राइज्ड, बाल्कन स्टेट्स, बहुत इंपॉर्टेंट चीज। बाल्कन स्टेट्स क्या है भाई? तो बाल्कन स्टेट्स कुछ स्टेट को मिलाकर एक स्टेट बनाया गया था, है ना। जैसे हम लोग कहते हैं ना साउथ एशिया, साउथ एशिया में इंडिया, श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान सब आ जाता है, उसी तरह से बाल्कन स्टेट्स। इसमें अलग अलग देश थे, जैसे कि Romania, Bulgaria, Albania, Greece, Macedonia, Croatia, Bosnia, Herzegovina, Slovenia, Serbia और मोंटेनेग्रो। ये सारे के सारे शायद नौ स्टेट्स थे ना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ ग्यारह स्टेट्स, ठीक है ना। ये ग्यारह स्टेट्स मिलकर क्या बने थे, बाल्कन स्टेट्स बने थे, है ना, बिल्कुल कंट्रोल ऑन अदर स्टेट। अब यहां पर आते हैं, कहता है Balkans was a region of geographical and ethnic variation. अब ये अलग अलग बारह स्टेट जब होगा बच्चा, अलग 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 अलग, तो सबका कल्चर भी अलग होगा, सबका कल्चर भी अलग होगा, हो सकता है सबका रिलीजन भी अलग हो, ट्रेडिशन भी अलग हो, ये भी तो हो सकता है, लैंग्वेज भी अलग हो। जब सब कुछ अलग अलग होगा तो बाल्कन स्टेट्स कैसे रह सकता है? तो क्या कहता है कि Balkans was region of geographical and ethnic variation was under the control of Ottoman Empire. किसके कंट्रोल में था? ऑटोमैन ऑटोमन एम्पायर के कंट्रोल में था। कहता है the idea of romantic nationalism made this region very explosive. अब इस रीजन के जो लोग थे उन्होंने फ्रांस को देख लिया, इटली को देख लिया और जर्मनी को देख लिया। जब अपना पड़ोसी देश को जब इन्होंने देखा कि वहां पर क्या चेंजेज आया, इनके अंदर भी वो आग जलना शुरू हो गया कि मेरे भी बाल्कन स्टेट्स के अलग अलग जो स्टेट थे बारह बारह, सब सोचने लगे कि मेरा अपना खुद का रिलीजन हो, मेरा अपना खुद का। तो यहाँ पर क्या हो गया, ये सारे जितने भी इसमें लिखे हैं सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट ही भाई। तो ये बाल्कन स्टेट्स क्या हो गए, सब अलग अलग स्टेट अपना अपना क्या चाहना शुरू कर दिया, अपना अपना नेशन चाहना, अपना लैंग्वेज, अपना कल्चर, अपना सब कुछ चाहना शुरू कर दिया। अल्टीमेटली क्या हो गया कि सारे देश एक होकर भी अलग अलग होना शुरू हो गए। कहता है the Balkan states were fiercely jealous. Fiercely jealous का मतलब बहुत ज्यादा जलन होना ऑफ ईच अदर, और हर कोई चाहता था दूसरे पर अधिकार जमा लेना। नोट्स प्रोवाइड होगा बच्चा व्हाट्सअप या फिर आप टेलीग्राम पे जुड़ो, कल की डेट में आपको नोट्स भेज दिया जाएगा। हो सकता है हाँ कल की डेट में मैं आपको नोट्स भेज दूंगा। व्हाट्सअप ग्रुप में आपको ज्वाइन करना है, नोट्स आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो गया, सारे देश एक दूसरे के एरिया को कवर करना शुरू कर दिए। Ultimately European powers were also looking for the extend their control over the area. जो europe के जो पावर अलग पावर थे, ब्रिटेन था, फ्रांस था, बाकी जो जितने भी थे, वो भी क्या चाहते थे, कल दस ग्यारह बजे तक भेज दूंगा, वो भी क्या चाहते थे कि बाल्कन स्टेट्स पर किसी तरह से कब्जा कर लिया जाए। और ultimately ultimately this led to a series of war, finally resulted the first world war of the world. Clear हुआ? ये बाल्कन स्टेट्स हैं अलग अलग, Hungary, Croatia, Slovenia, Austria, Bosnia, Herzegovina, Serbia, Kosovo, ये सारे के रोमानिया, बुल्गारिया, ग्रीस, ये सब के सब बाल्कन स्टेट्स में ही आते हैं, है ना। और इस तरह से हम लोगों का आज का चैप्टर खत्म हो गया। बिल्कुल कभी कभी लाइटिंग की वजह से ही दिखता है बच्चा, लाइटिंग की वजह से नहीं, फैन की वजह से आपका ग्रीन स्क्रीन दिखता है। व्हाट्सअप नंबर आपका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है भाई, अननेसेसरली आपको मैसेज नहीं करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपका दिया हुआ है। यहाँ तक सबका क्लियर हो गया और इसके साथ हमारा इस चैप्टर का the end हो गया।